Welcome back to the channel Angreji Talks. Twenty seventh यानी परसों आपका इंग्लिश का एग्ज़ाम है और फाइनल रिवीजन में आज हम करेंगे फाइनल रिवीजन जिसमें हम सारे लिटरेचर चैप्टर यानी जितने भी चैप्टर्स आपके CBSE में आ रहे हैं वो सभी चैप्टर्स और पोम हम एक वन गो में कवर करेंगे, जिसमें हम उसका बेसिक क्या-क्या था उस चैप्टर में और किस तरीके का क्वेश्चन यानी क्या हमें प्रिपेयर करना है। ये वीडियो मैं आज आपको बनाकर इसलिए दे रही हूँ ताकि कल अगर आपका कोई गुंजाइश रह जाती है यानी कुछ आपका पढ़ने का कंटेंट रह जाता है तो इसको देख के आप वो पढ़ सकें। चलिए फटाफट इसको स्टार्ट करते हैं। ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, बेकर फ्रॉम गोवा, कूर्ग और टी फ्रॉम असम। पहले फटाफट बेकर ऑफ फ्रॉम गोवा की बात करते हैं। बेकर, ये सब चीज़ें मैंने शॉर्ट में लिखी हुई है, ये प्रॉपर सेंटेंसेस के फॉर्म में भी नहीं है। जैसे कि बेकर्स को बोला जाता है पेडर्स। पुराने पोर्चुगीज़ के दिनों की बात है कि लोव्स ऑफ ब्रेड्स बहुत ज़्यादा फेमस थे। अब खाने वाले चले गए हैं, खाने वाले इन द सेंस जिन्होंने उस टाइम पे खाने की प्रथा स्टार्ट करी वो चले गए, लेकिन मेकर्स अभी भी जिंदा हैं। मेकर्स कैसे जिंदा हैं? क्योंकि उनके यानी उन फोर फादर्स के grand grand great grand sons वो काम को कंटिन्यू करते रहे और जनरेशन टू जनरेशन ये चीज़ आती रही। और इसका विटनेस यानी इसका प्रूफ क्या है? इसका प्रूफ ये है कि वो ओल्ड फर्नेसेस यानी ओल्ड वो भट्टियाँ अभी भी वहाँ पर हैं और अभी भी वो चल रही है, यानी वो फायर भी अभी तक बुझा नहीं है। फिर बात करते हैं कि जब बेकर आता है तो क्या आवाज़ आती है, क्या इंडिकेशन होता है कि बेकर आ गया है। बेकर जो है वो हमेशा एक बैम्बू स्टिक लेके आता है। जब वो आता है तो वो एक झंझंग की आवाज़ निकालता है, ठीक है। और बेकर जो है उस टाइम पे वो सिर्फ बेकर नहीं कि आया ब्रेड दिया और चला गया। बेकर्स उन बच्चों के लिए फ्रेंड है, गाइड है, दो बार दिन में आता है। ऑथर और उसके दोस्त जो है वो भाग कर जाते हैं बाहर बिना ब्रश करे। क्यों? क्योंकि उनको एक ब्रेड पसंद होती है, ब्रेड बैंगल्स। बेकर्स जो है वो ब्रेड हमेशा मेड सर्वेंट्स को देते हैं, मेड सर्वेंट्स ही ब्रेड को कलेक्ट करती हैं और वो बास्केट कहाँ है, बैम्बू स्टिक के ऊपर सहारे से रखता है। और क्योंकि बच्चों की रीच वहाँ तक नहीं होती तो बच्चे लेकिन हम हिम्मत नहीं हारते हैं, वो फिर भी उसके ऊपर चढ़ के उसको देखते रहते हैं। फिर ब्रेड और बेकर की इंपॉर्टेंस आती है। बेकर क्यों इंपॉर्टेंट है, ब्रेड क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि बड़े से बड़े ओकेजन और सबसे इंपॉर्टेंट ओकेजन्स में भी ब्रेड का रोल गोवा में बहुत ज़्यादा है। मैरिजेस, शादी जो कि one of the most important function होता है हमारी सोसाइटी का, वो अगर ब्रेड नहीं है, स्पेशली वो बॉल ब्रेड नहीं है, सैंडविचेस नहीं है, तो वो शादी मीनिंगलेस है।
केक्स और बॉलिंग जो क्रिसमस और फेस्टिवल्स के टाइम पे मनाए जाते हैं, यानी हर एक इवेंट में ब्रेड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। फिर वहाँ पे बेकर के ड्रेस की बात हुई है। बेकर की ड्रेस जिसको कबाई बोला जाता है, एक सिंगल पीस का फ्रॉक स्टाइल होता है और वो नीस तक जाता है। आज के ज़माने में देखा जाए तो जिसे हाफ़ पैंट्स पहनते हैं, ना ही वो पूरा नी से नीचे, ना ही वो पूरा बीच तक, केपरी स्टाइल में जो पहनते हैं वो आपका हो गया। फिर बेकर के प्रोफेशन के बारे में बात की है कि बेकर का प्रोफेशन एक अच्छा प्रोफेशन है। क्यों? क्योंकि बेकर को देखने से ही पता चलता है कि वो बहुत प्रॉस्परस यानी खुशहाल और बहुत अच्छी ज़िंदगी व्यतीत करते हैं, प्रॉफिटेबल बिजनेस है। और उसका भी एक कैसे प्रूफ होती है बात, क्योंकि अगर आप बेकर को देखोगे तो वो थोड़े गोलू मोलू यानी वो प्लम शेप के होते हैं, थोड़े से मोटू होते हैं, जिससे पता चलता है कि वो स्टार्विंग तो नहीं कर रहे हैं, यानी वो भूखे नहीं मर रहे हैं। उनका प्रोफेशन उनको इतना तो कमा के दे रहा है, इतना अच्छा तो कमा के दे रहा है कि वो आराम से उसके अंदर सर्वाइव कर रहे हैं। कूर्ग, कूर्ग के मैंने आपको पहले भी जब कूर्ग समझाया था तो मैंने बोला था कूर्ग की डिटेल ज़्यादा है। कूर्ग जो है कर्नाटका की सबसे छोटी डिस्ट्रिक्ट है, मैसूर और कोस्टल टाउन ऑफ मैंगलोर के बीच में पड़ती है। उसको लैंड ऑफ रोलिंग हिल्स भी बोला जाता है। उसके अंदर है proud martial man, wild crew और ब्यूटीफुल विमेन। वो सारे के सारे क्या है, इंडिपेंडेंट है और माना जाता है कि उनका जो ओरिजिन है वो ग्रीक और अरब है। क्यों माना जाता है ग्रीक और अरब है? क्योंकि अलेक्जेंडर की आर्मी आई थी और वहीं पे आके सेटल हो गई, तो वहाँ पे आके सेटल हो गई तो उन्होंने वहीं के लोकल विमेन से शादी कर लिया, तो दैट मीन्स उन्हीं की प्रोजनी आगे आई है, यानी उन्हीं की जनरेशन आगे आई है। फिर दूसरा प्रूफ ये होता है कि जिस तरीके का वो कपड़ा पहनते हैं, वो लॉन्ग कोट जो पहनते हैं जिसमें एम्ब्रॉयडरी करी हुई बेल्ट होती है, वो कुपिया जो है वो देखने से एकदम से अरब के कुफिया जैसा लगता है। तो उनका ड्रेस भी एक सिंबल ये है कि वो अरब्स को बिलोंग करते हैं। फिर अगर बात की जाए कुर्ग क्या है, कुर्ग में एवरग्रीन फॉरेस्ट है, बहुत सारे स्पाइसीज हैं, कॉफ़ी की प्लांटेशन है। बेस्ट है वहाँ पे जाना सितंबर टू मार्च, क्योंकि बाकी के टाइम पे तो वहाँ पे बारिश होती है। इस समय में वहाँ आप उसकी हवा में भी आप कॉफ़ी को ब्रीद कर सकते हो। कूर्ग के रेजिमेंट की बात करें तो कूर्ग जो है मोस्ट डेकोरेटेड, डेकोरेटेड मतलब सबसे ज़्यादा स्टार्स, सबसे ज़्यादा वो ही हैं वहाँ पे। और पहला जो चीफ रहे थे, जो पहले चीफ आर्मी के रहे थे, वो करियप्पा जो थे वो कूर्ग से ही थे। नेचर की बात करी जाए तो वहाँ पे रिवर कावेरी है, वहाँ से उन्हें पानी मिलता है। बर्ड्स और एनिमल्स यानी फ्लोरा एंड फौना की बात की जाए तो वहाँ पे बर्ड्स हैं, बीज हैं, स्क्विरल्स हैं, लंगूर्स हैं, एलिफेंट्स हैं।
एडवेंचर क्या क्या है वहाँ पे? राफ्टिंग है, कैनोइंग है, क्लाइंबिंग है, माउंटेन बाइकिंग है। फिर वो अच्छा टूरिस्ट प्लेस कैसे है? वहाँ पे ब्रह्मगिरी से देखा जाए तो ब्रह्मगिरी का पूरा पेनोरामिक एक ही बार में पूरा वैली का व्यू दिखता है। सबसे बड़ी तिबेतियन सेटलमेंट वहीं पे है। बुद्धिस्ट मंक्स है वहाँ पे और बुद्धिस्ट टेम्पल्स हैं वहाँ पे। देखिए, अगर आपको ये वीडियो लग रहा है कि बहुत जल्दी चल रहा है और बहुत क्योंकि ये रिविजन है, तो ये हम क्या ले रहे हैं, हर एक चैप्टर का एक सिनॉप्सिस ले रहे हैं। अगर आपको इस चैप्टर को रिवाइज करना है तो या तो आप मेरे चैनल पे उसकी इंडिविजुअल वीडियोस देख लीजिए, नहीं तो इसी को आप स्लो करके सुनिए और रिपीट में सुनिए तो आपको थोड़ा क्लैरिफाई होगा और याद हो पाएगा। अब इसका थर्ड पार्ट है tea from Assam. Tea from Assam में राजवीर है, प्रांजल है, दोनों असम जा रहे हैं। एक्चुअली शुरू यहाँ से होता है कि ट्रेन में कोई चाय चाय बोल देता है, वहाँ से बस एक क्वेश्चन शुरू हो जाता है कि तुम्हें पता है कि रोज़ कम से कम कितनी चाय लोग पी जाते हैं, अस्सी करोड़ कप चाय एक ही दिन में पी जाती है। और फिर वो सीधा वहाँ पे चले जाते हैं, वहाँ पे जितनी दूर तक आपकी नज़र जाए जहाँ पे टी की बुशीज ही दिखती हैं। फिर वहाँ पे बड़े बड़े शेड ट्रीज़ भी हैं और दूर कहीं देखने से अगली बिल्डिंग भी है। वो अगली बिल्डिंग कौन सी है जो ट्री को, टी को मैन्युफैक्चर कर रही है। असम की, असम में लार्जेस्ट कंसंट्रेशन है टी की। अब यहाँ पे दो लेजेंड्स हैं, यानी दो कहानियाँ बोली गई हैं कि ऐसा माना जाता है कि भाई चाय का ओरिजिन कहाँ हुआ था, मतलब कहाँ से वो शुरू हुआ था। पहला है कि एक चाइनीज़ एम्परर जो है वो पानी को बॉईल करते थे पीने से पहले, गलती से किसी दिन अपने आप ही कुछ लीव्स और ब्रांचेज उसके अंदर गिर गई। अब वो गलती से गिर गई, जब उन्होंने पिया तो उनको बहुत अच्छा फ्लेवर आया। वो ट्री, वो कौन सी लीव्स थी, वो उस टाइम टी लीव्स थी, तो वहाँ से टी लीव्स का आविष्कार यानी पता चला, बेसिकली डिस्कवरी हुई है कि ये टी लीव्स हैं। दूसरा लेजेंड जो है वो इंडिया से है कि बौद्धि धर्म जो है, यानी एक बुद्धिस्ट मंक थे, उन्होंने कंसंट्रेट करने के लिए, क्योंकि उनको कंसंट्रेट करना था, क्योंकि उनको मेडिटेशन में रहना था, और कहते हैं कि आपकी आईलिड से आपको नींद आती है, तो उन्होंने आईलिड्स ही काट दी और जहाँ जहाँ उनकी आईलिड्स गिरी वहीं से क्या निकल गया, एक पौधा निकल गया। और उसकी लीव्स जब भी पानी में डाली जाती है तो माना जाता है कि उसे पीकर आपका नींद जो है वो भाग जाता है और आप मेडिटेट कर पाते हैं। इनडायरेक्टली वो लीव्स कौन सी उगी थी, वो टी लीव्स उगी थी। तो ये दो लेजेंड्स, ये दो कहानियाँ हैं जो बुनी जाती है किस बेस पे कि टी का ओरिजिन कहाँ से, मतलब शुरुआत कहाँ से हुई। अब टी और चाइना, राजवीर बोलता है कि टी को सबसे पहले चाइना में पिया गया था, कम से कम सत्ताईस सौ बीसी से पहले की बात है। चाय वर्ड भी, चीनी वर्ड भी चाइनीज वर्ड से ही आया है। टी यूरोप में जब आई थी तब सिक्सटीन्थ सेंचुरी में आई थी और तब उसे सिर्फ और सिर्फ मेडिसिन की पिया जा, की तरह पिया जाता था, उसको बेवरेज की तरह नहीं पिया जाता था।
फिर वो ऐसा बात करते करते, डिस्कशन करते करते वो ढेकियाबाड़ी चले जाते हैं। ढेकियाबाड़ी में देखा जाए तो दो रोड, दोनों रोड के दोनों साइड एकड़ ही एकड़ लैंड है और वहाँ पे सिर्फ टी बुशीज ही टी बुशीज दिखती हैं। विमेन जो हैं उन्होंने क्या कर रखा है, बैम्बू स्टिक यानी बैम्बू बास्केट्स पीछे अपनी पीठ पे लगाई हुई है और एक एक करके वो पत्ता जो है वो तोड़ रही हैं। राजवीर की नॉलेज, क्योंकि राजवीर पहले से उसके फादर जब कुछ बोलते हैं तो राजवीर पहले से पहले बोलता है हाँ हाँ इसका ये है इसका वो है। वो पूछते हैं कि तुम्हें ये सब कैसे पता, तो वो बताता है कि मैं पहले से ही किताब में सब कुछ पढ़ के आया था। अब देखिए आपको ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया से क्या-क्या आ सकता है, यानी किस किस चीज़ को आपको पढ़ने की ज़रूरत है। पहला, कल्चर और ट्रेडिशन। कल्चरल ट्रेडिशन फंक्शन करता है आपके सेंस ऑफ कम्युनिटी को स्ट्रेंथन यानी स्ट्रॉन्ग करता है, आपकी कम्युनिटी फीलिंग लाता है अगर आप कल्चरल ट्रेडिशंस को फॉलो करें तो। यानी एक तो टॉपिक है कि आपको कल्चरल ट्रेडिशंस के बारे में याद करना है, वो ट्रेडिशन तीनों चैप्टर से कंबाइंड ट्रेडिशन आ सकता है। दूसरा जो तीनों चैप्टर से कंबाइन आ सकता है वो है डाइवर्सिटी। तीन अलग अलग ब्यूटीफुल स्टेट्स और डाइवर्सिटी ही हमारा इंडिया का मेल मूल मंत्र है कि हम डाइवर्स कल्चर के हैं लेकिन फिर भी हम यूनाइटेड हैं। फिर कल्चर के लिए culture, culture is a widening of the mind and the spirit, यानी कल्चर आपके दिमाग को और स्पिरिट को वाइडन करता है। हर आदमी की एवरी मैन्स मे बी स्ट्रेंथन्ड और इंक्रीज्ड बाय कल्चर। ये लाइंस आप एज इट इज़ भी यहाँ से पिक करके अपने सेंटेंसेस में लिख सकते हैं जब भी आपका कल्चर का आएगा कि हर इंसान स्ट्रेंथन करता है अपने आप को, उसकी एबिलिटी स्ट्रेंथन होती है, बढ़ती है अगर वो कल्चर्स को फॉलो करता है। फिर हमारा जो कल्चरल डाइवर्सिटी है इसी ने हमारी नेशनल कैरेक्टर को बनाया है, शेप किया है। ये सब लाइंस आप यूज़ कर सकते हैं जब भी आपका कल्चर और डाइवर्सिटी पे आएगा। कल्चर जो है हमारे बिहेवियर को अलग-अलग तरीके से इन्फ्लुएंस करता है, क्योंकि कल्चर ही दिखाता है कि ये है पीपल्स वे ऑफ लाइफ, क्योंकि हमारा वे ऑफ लाइफ अलग है, कूर्ग लोगों का वे ऑफ लाइफ अलग है, टी लोगों का यानी असम लोगों का के of life, way of life अलग है, असमीज का वे ऑफ लाइफ अलग है। यानी कल्चर ही दिखाता है कि वे ऑफ लाइफ क्या है। Culture includes the social ethics, आपके प्रिंसिपल्स, आपके मोराल्स और वो सब सोसाइटी में दिखते हैं। तो यानी कल्चर और ट्रेडिशन को फॉलो करना बहुत ज़रूरी है। कल्चर बहुत अच्छी वैल्यू सोसाइटी में ऐड करता है, सबसे ज़्यादा आप में वर्च्यूज लाता है वो। तो ये बेसिकली इससे ओवरऑल देखिए इंडिविजुअली आए तो कूर्ग का कूर्ग से आएगा, बेकर का बेकर से आएगा, लेकिन अगर वैल्यू बेस्ड आता है यानी एनालिसिस आते हैं तो उसकी थीम है ट्रेडिशन एंड कल्चर। आपको ट्रेडिशन और कल्चर क्यों फॉलो करना चाहिए, क्यों वो सोसाइटी के एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो इस तरीके से आप लाइंस इसमें यूज़ कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट चैप्टर पे चलते हैं।
द मेकिंग ऑफ साइंटिस्ट, ये चैप्टर मैंने आपको बहुत अच्छे से वीडियो में समझाया था। अभी भी अगर आपको इस चैप्टर के लिए डाउट है तो आप मेरे चैनल में जाके इसका इंडिविजुअल वीडियो भी देख सकते हैं। इसको भी क्विकली रिवाइज करते हैं। Making of scientist Richard Ebright के बारे में है। रिची जो कि उसकी मदर उसे बोलती है, एक क्यूरियस चाइल्ड है, यानी इंक्विजिटिव वर्ड भी यूज़ कर सकते हैं, यानी हर चीज़ को जानने की इच्छा रखने वाला। वो शुरू बचपन में करता है जब वो बटरफ्लाइज और अलग-अलग फॉसिल्स और कॉइन्स कलेक्ट करता है। और जब वो छोटा था तभी उसने 25 तरीके की स्पीशीज तो तभी उसने अपने होम टाउन में इकट्ठी कर ली थी। इसका पूरा चार्ट मैं आपको दिखाऊंगी, जस्ट एक ओवरव्यू पढ़ रहे हैं, ठीक है। फिर उसके teacher end of the chapter में कहते हैं, चले एंड से पहले यही देख लेते हैं। चाइल्डहुड में वो कलेक्शन करता है फॉसिल फ्यूल्स, स्टार गेज करता है, बटरफ्लाई कलेक्ट करता है। अवार्ड अवार्ड कुछ नहीं आया, इस नॉर्मल सी बात है। फिर वो क्या करता है, फिर उसका इंटरेस्ट खत्म हो जाता है। उसी टाइम उसकी मदर उसको एक बुक ला के दे देती है, वो है the travel of monarch X. Monarch क्या है, एक बटरफ्लाई का नाम है। वो उसको पढ़ना शुरू कर देता है। उसके पीछे एक टास्क लिखा होता है कि आप बटरफ्लाई को कलेक्ट करो और उस पर एक नियॉन कलर का टैग लगा दो, ताकि जब भी वो ट्रैवल करे तो आपको पता चल जाए कि वो कितना दूर तक उसने ट्रैवल किया है। उसका अगली बार के लिए टास्क यही हो गया, उसने दो साल तक अब उसको टैगिंग करना था। इतना टाइम वो पकड़ने में वेस्ट करेगा, उसने सोचा मैं ब्रीड करा लेता हूँ। उसने अपने बेसमेंट में हज़ारों बटरफ्लाइज को ब्रीड कराया और उसके ऊपर टैग लगाए। इसमें भी कोई अवार्ड नहीं था, उसने टैग लगाए लेकिन उससे उसका मन उतर गया। क्यों? क्योंकि इतने बटरफ्लाइज, दो साल की मेहनत और इतने बटरफ्लाइज को लगाने के बाद उसको सिर्फ दो बटरफ्लाई वापस मिली, वो भी घर से कुछ ही दूर। तो उसका इंटरेस्ट फिर ख़त्म हो गया। सेवेंथ क्लास में जब वो था तो उसने एक साइंस फेयर में पार्टिसिपेट किया। उसका उस टाइम एक्सपेरिमेंट ये था कि उसने फ्रॉक का टिश्यू लिया और माइक्रोस्कोप के अंडर उसको दिखा दिया। रियल एक्सपेरिमेंट नहीं था, दिखा दिया। और उसको क्या करा, उसको कोई प्राइज नहीं मिला। लोगों को मिला लेकिन उसको नहीं मिला। मैनी प्राइजेस, लेकिन मेंशन नहीं किसको क्या क्या मिला, उसको नहीं मिला। अब वो हुआ डिसअपॉइंट। बट डिसअपॉइंटमेंट के साथ इसकी मेन थीम है कि उसने होप नहीं छोड़ी और वो ऑब्जर्वेंट यानी देखकर सीखने वाला बच्चा था। उसने तभी दिमाग में क्या लाया, एक छोटी सी चीज़ कि मैं क्या करूँगा, अब से मैं भी रियल एक्सपेरिमेंट करूँगा, क्योंकि आज इस साइंस फेयर में वही इंसान जीता है जिसने रियल एक्सपेरिमेंट करके दिखाया है। एट्थ स्टैंडर्ड में उसने क्या किया, एट्थ स्टैंडर्ड में उसने ये चीज़ प्रूफ करके दिखाई कि बटरफ्लाइज क्यों मर रही हैं, एक बीमारी की वजह से, और वो बीमारी कौन कैरी कर रहा है, बीटल। यहाँ पे वो साइंस फेयर में जीता था लेकिन प्राइस मेंशन नहीं किया है। उसने प्रूफ किया कि बीटल जो है वो ही ये बीमारी को कैरी कर रही है। उसने जब एक्सपेरिमेंट के अंडर उसको रखा तो पता चला कि वो बीटल की प्रेजेंस में नहीं मरे। हालांकि एक्सपेरिमेंट प्रूव नहीं हुआ, लेकिन एक्सपेरिमेंट में ये प्रूव हो गया कि मैं ये प्रूफ कर चुका हूँ कि बीटल इसके जिम्मेदार नहीं है।
फिर वो नाइन्थ स्टैंडर्ड में गया। नाइन्थ स्टैंडर्ड में उसका एक्सपेरिमेंट ये था कि वॉइसरॉय जो है वो मोनार्क को कॉपी करता है। मोनार्क को कॉपी क्यों करता है? क्योंकि मोनार्क बर्ड को टेस्टी नहीं लगती है। तो वॉइसरॉय मोनार्क को कॉपी करता है कि हमें भी बर्ड मोनार्क समझ ले और हमें भी ना खाए। ये भी उसने क्या किया, एक्सपेरिमेंट किया, जानबूझ के मोनार्क वॉइसरॉय रखे, चेक करे कि रिजल्ट क्या आता है। उसका रिजल्ट वो तो आया है लेकिन कुछ अलग ही आ गया कि स्टारलिन बर्ड तो खाती ही मोनार्क है। लोगों को ये पता था कि बर्ड मोनार्क खाता नहीं है, लेकिन स्टारलिन तो मोनार्क ही खाती है। उसको मिला फर्स्ट प्राइज जूलॉजी में और पूरे साइंस फेयर में थर्ड प्राइज। फिर वो सेकेंड ईयर में आ गया, यानी टेंथ क्लास में आ गया। टेंथ क्लास का एक्सपेरिमेंट यहाँ से उसका अभी तक उसका कोई भी डीएनए या सेल से रिलेटेड कुछ नहीं आया। यहाँ मेन आया उसका। यहाँ पे क्या देखा उसने कि बटरफ्लाई के ना विंग्स पे गोल्डन कलर के स्पॉट होते हैं। लोगों का ये मानना था कि वो स्पॉट जो होते हैं वो बेकार के होते हैं, यानी वो सिर्फ खूबसूरती के लिए। लेकिन उर्कुहट जो है, यानी उसका जिसको वो मानता था, जिस साइंटिस्ट को वो फॉलो करता था, उसका मानना था नहीं कुछ ना कुछ तो इसमें है। इतना मानना ही एब्राइट के लिए बहुत था। उसने उस पर एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दिया और उसने जब एक्सपेरिमेंट किया तो उसने ये दिखाया कि वो गोल्डन स्पॉट सिर्फ खूबसूरती के लिए नहीं है, उसके अंदर एक ऐसा हार्मोन है, एक ऐसा हार्मोन है जो जो बर्ड के विंग के ग्रोथ में हेल्प करता है। और ये एक बहुत बड़ा एक्सपेरिमेंट था, जब दुनिया किसी चीज़ को सिर्फ खूबसूरती के लिए बोल रही है, उसने उसके अंदर हार्मोन दिखाया और यहाँ उसे मिला काउंटी फेयर में फर्स्ट प्राइज। और ऐसा चांस उसे मिला कि उसे Walter Reed Institute of Research में काम करने का मौका मिला। अभी तक वो अपनी लैब में यानी अपने ही इंस्ट्रूमेंट से काम कर रहा था, अब उसका लेवल गया बढ़। फिर वो हाई स्कूल जूनियर में उसने ये दिखाया कि मोनार्क का प्यूपा क्या करता है, यानी प्यूपा, यानी उसने ये दिखाया कि प्यूपा जो है वो ग्रो करेगा, और लेकिन वो ग्रो कब करेगा, जब वो गोल्डन स्पॉट के एंजाइम से वो लेगा। यहाँ पे भी उसको फर्स्ट मिला इंटरनेशनल साइंस फेयर में। फिर वो सीनियर ईयर में आया, अभी भी उसने वो गोल्डन स्पॉट वाली कहानी छोड़ी नहीं। उसने ये दिखाया कि बटरफ्लाई के अंदर सेल डिवाइड होते हैं, सभी के अंदर सेल डिवाइड होते हैं, और वो सेल जो है वो हेल्प करते हैं कि वो जो विंग्स जो है वो रीग्रो कर सकता है, यानी दोबारा उग सकता है। लेकिन कंडीशन क्या है, वो तभी उगेगा जब उसी गोल्डन स्पॉट पे जो उसने दो साल पहले प्रूफ किया था, उसी गोल्डन स्पॉट पे स्पॉट पे अगर बटरफ्लाई को फीड करा जाए, यानी अगर वो उसी गोल्डन स्पॉट पे फीड करेगी तो उसका विंग्स ग्रो हो सकता है। अब यहाँ पे उसे मिला first prize in international science fair. Finally उसने काम किया यूएस डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर, बड़े बड़े इक्विपमेंट्स, और करते करते एक्सपेरिमेंट उस हार्मोन पे काम करते करते उसी गोल्डन स्पॉट के हार्मोन से उसे मिल गया एक ब्लूप्रिंट। वो ब्लूप्रिंट उसकी दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपेरिमेंट साबित हुआ, क्योंकि उसने उसमें से निकाला डीएनए। डीएनए जो कि ब्लूप्रिंट होता है लाइफ का।
ये सब मिलने के बाद उसने उसके मॉडल्स बनाए, थ्योरीज बनाए, उसके फ्रेंड्स ने उसके साथ सब कुछ बनाया और फाइनली वो एक्नॉलेज हुआ कि हाँ, एब्राइट ने जो निकाला है, जो चीज़ को ढूंढा है वो एकदम सही है। ये तो था उसकी पूरी जर्नी। अब नीचे का पैराग्राफ देखिए। अब ये है उसके टीचर का कहना कि उस, वो सिर्फ ऐसा बच्चा नहीं था कि साइंस का एक्सपेरिमेंट किया और हो गया, वो एक ओवरऑल चाइल्ड था, यानी ऑलराउंडर चाइल्ड था। उसको सोशल स्टडीज़ भी पसंद थी, सोशल स्टडीज़ के टीचर उसका खुद का मानना है कि बहुत पसंद थे, क्योंकि वो उसे नए नए आइडियाज़ देते थे। अब एब्राइट की बात करें तो ऐसा नहीं है कि साइंस का बच्चा सिर्फ साइंस में घुस के रह गया। एक बहुत अच्छा ओरेटर यानी डिबेट देने वाला, पब्लिक स्पीकर, कैनविस्ट, फोटोग्राफर। अब फोटोग्राफर वो बात अलग है कि वो फोटोग्राफी भी साइंस की करता था, लेकिन वो बहुत अच्छा फोटोग्राफर भी था। अब मेन है कि एब्राइट में ऐसा क्या था। पहला तो एब्राइट जीतना चाहता था। जीतना लोगों को नीचे करना नहीं, अपने से ही जीतना कि मैं क्यों नहीं जीत रहा हूँ, उस चीज़ से सीखना और फिर जीतना, यानी जो मैं कर रहा हूँ मैं अपना बेस्ट दूँ। और उसके अंदर जैसे अब देखिए मेकिंग ऑफ साइंटिस्ट का मतलब क्या, साइंटिस्ट को बनाना। चाय बनाते कुछ इंग्रेडिएंट्स चाहिए, ऐसे साइंटिस्ट बनाने के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। सबसे पहला एक्सपेरिमेंट करने के लिए जो इंग्रेडिएंट है वो है क्यूरियोसिटी, जानने की इच्छा कि कोई चीज़ ऐसी है तो क्यों है। एक ब्राइट माइंड होना एंड मोर ओवर एक विल होना, इच्छा होना कि मैं जीतना चाहता हूँ और सबसे बेस्ट करना चाहता हूँ। और इस चैप्टर में एक जो बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर रहा है वो है उसकी मदर, जिसका कंपैरिजन आपका भोली से भी आ सकता है, अमेंडा से भी आ सकता है। तो इसीलिए उसकी मदर बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसने उसकी हिम्मत कभी भी टूटने ही नहीं दी, कभी भी उसकी हिम्मत उन्होंने टूटने दी ही नहीं। अब देखते हैं इसमें आपको क्या याद करना है। देखिए आप ये लिख सकते हैं, it doesn't matter how slowly you go, as long as you do not stop you will succeed. ये लाइन आप अपने आंसर में यूज कर सकते हैं। आप कितना धीरे जा रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, वो मैटर नहीं करता, लेकिन ये मैटर करता है कि आप रुके ना, जो क्लियरली एब्राइट पे फिट होता है कि पहली बार हारने के बाद उसने रुका नहीं। अगर आपको क्वेश्चन उसके होप ना तोड़ने पे आए तो आप ये line as it is use कर सकते हैं। दूसरी लाइन भी यूज कर सकते हैं कि हमारी सबसे बड़ी वीकनेस है giving up, and the most certain way to succeed is always give it a one more try. एक बार नहीं हुआ तो दोबारा, एक बार नहीं हुआ तो दोबारा। और यही लेसन हमने एब्राइट से सीखा है कि वो हारने के बाद उसने गिव अप नहीं किया, वो दोबारा के लिए रेडी था।
Most important things in the world have been accomplished by the people who kept on trying. ये सेम, यानी जो लाइंस आपको इसमें से याद हो पा रही हैं वो लाइंस आप ले लीजिए, ये सारी लाइंस फिट होती है नेवर गिविंग अप स्पिरिट के लिए। यानी मोस्ट अकम्प्लिश्ड इंसान कौन है जो हमेशा ट्राई करता रहता है और तब भी ट्राई करता रहता है जब कोई होप उसके पास नहीं होती। When the will is ready the feets are light. जब आपकी इच्छा है तो आपके पैर अपने आप चलेंगे क्योंकि आप लाइट वेट फील करते हैं। ये भी एब्राइट के लिए सूट होता है, having a mind set, winners never quit and quitters never win. ये सारी कोटेड लाइंस ऐसी हैं जो आप आराम से अपने सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। इंटेलिजेंस फॉलोज क्यूरियोसिटी, यानी इंटेलिजेंस किसको फॉलो करता है? क्यूरियोसिटी पे। तो इंटेलिजेंट होने से पहले आपका दिमाग क्यूरियस होना चाहिए जानने के लिए। फिर अगर स्पेसिफिकली एब्राइट के ऊपर क्वेश्चन आए तो क्या-क्या वर्ड आप यूज कर सकते हैं। वर्सेटाइल नेचर का बच्चा, ड्राइविंग क्यूरियोसिटी यानी हर चीज जानने की इच्छा, साइंटिफिक जीनियस था वो, नेवर गिविंग अप एटीट्यूड था उसका, वेल राउंडेड पर्सनालिटी थी, यानी well rounded personality that culminated in his brilliance in science, और टेनेशियस था वो। ये सभी वर्ड्स आप एब्राइट के लिए यूज कर सकते हैं। वो मेहनती था, वो डिटरमाइंड था, नेवर गिविंग अप उसकी स्पिरिट थी। ये सारे वर्ड्स आप याद कर लीजिए। कुछ भी वर्ड्स आप कम से कम पाँच से छह वर्ड्स तो याद करिए ताकि आपका आंसर जो है वो एक क्वालिटी आंसर बन पाए। वर्ड्स ना होने पे क्या होता है कि आप कुछ भी आंसर बनाना शुरू कर देते हैं विच डजेंट लुक नाइस। तो पढ़ने वाले को यानी एग्जामिनर को आपका, इन्विजिलेटर को आपका एग्जामिनेशन अच्छा नहीं लगेगा और वो आपको एवरेज मार्क्स देगा। अब चलिए नेक्स्ट चैप्टर करते हैं। मैडम राइड्स द बस, ये मैंने अभी आपको पढ़ाया था। आठ साल की बच्ची है, नाम है उसका वल्ली अम्मई, हम उसको वल्ली बोलते हैं। इसके भी नेचर में एक चीज़ है जो एवराइट को मैच करती है, क्यूरियस, हर चीज़ को जानना है उसको। कोई फ्रेंड्स नहीं थे उसके पास खेलने के लिए, तो उसने अपना पास टाइम ढूंढ लिया कि वो डोर पे खड़ी रहेगी और लोगों को देखेगी। और उसके लिए सबसे फैस-, सबसे बड़ा फैसिनेशन क्या था कि बस आएगी, बस से लोग उतरेंगे, और वो उसको बहुत ही अच्छा लगता था। देखते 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 उसके अंदर एक डिज़ायर आ गई कि उसे भी बस में बैठना है। वो डिज़ायर भी छोटे से छोटे से बनते बनते डीपेस्ट डिज़ायर हो गई कि बैठना ही बैठना है। तो उसने क्या दिमाग लगाया, उसने क्या सारी बस की जर्नी की डिटेल्स निकालनी शुरू कर दी। डिटेल्स कैसे, जा तो हो सकती नहीं है, तो उसने लोगों की बातों से वैल्यू पॉइंट्स निकालना शुरू कर दिया, ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया, जानबूझ के ऐसे लोगों से क्वेश्चन करना शुरू कर दिया जो बस में ट्रैवल करते हैं, ताकि उसे छोटी से छोटी, बारीक से बारीक डिटेल मिल सके।
फिर उसको पता चला कि बस जो है वो छः माइल का रास्ता है भाई हमारे घर से। अब तीस पैसे लगता है वन वे का, यानी छः माइल यानी डबल कर लो बारह माइल, तीस पैसे डबल कर लो साठ, फोर्टी फाइव मिनट्स उसको जाने में लगते हैं, पंद्रह मिनट बस वहाँ पे रुकेगी और फोर्टी फाइव मिनट्स में वापस आ जाएगी, यानी वन आवर फोर्टी मिनट्स लगते हैं। अब मेन था पैसा बचाना, सिक्सटी पैसा उसके लिए बहुत थे, तो उसने सेव करने के लिए क्या किया, उसने जितनी भी टेम्पटेशंस थी ना, मैरी गो राउंड में जाना, आइसक्रीम्स खाना, टॉफ़ीज़ खाना, वो सब उसने छोड़ दिया। छोटा छोटा अमाउंट बचा के उसने सिक्सटी पैसा जमा किया और फाइनली जब सिक्सटी पैसा आ गए तो वो वन ओ क्लॉक पे टाउन में जाके खड़ी हो गई बस के लिए, क्योंकि वही टाइम उसकी मदर सोती थी। फिर वो बहुत खुश थी बस में जाने के लिए। अब जब वो जा रही थी, क्योंकि ये है इसकी दूसरी थीम, वल्ली ठीक है, क्यूरियस है, उसने क्या क्या किया, ऑब्जर्वेंट है, स्मार्ट बच्चा है, मैच्योर है। इसके अलावा दूसरी थीम है यहाँ पे, वल्ली ने एक गाय देखी जो बस के सामने थी, वो क्लैप करी थी ज़ोर ज़ोर से क्योंकि बड़ा मज़ा आ रहा था। जितना तो ड्राइवर उसको हॉन्क कर रहा है उतना वो गाय साथ हटने की जगह इधर उधर डॉच कर रही है, इधर उधर कूद रही है, तो उसको बहुत मज़ा आ रहा था। फाइनली ये देखते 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 वैली देखा, ये देखा, वो देखा, देखते देखते वो पहुंच गई टाउन। और वहां पे भी उसने बहुत मैच्योर बिहेव किया, बहुत स्मार्ट बिहेव किया। जब कंडक्टर ने उसको बोला कि तुम टाउन में नीचे पंद्रह मिनट घूम आओ, तो उसने बोला नहीं मुझे नहीं जाना। उसने बोला उसे आप कुछ खा लो, तो उसने बोला मेरे पास पैसे नहीं हैं। उसने बोला मैं ऑफर कर देता हूँ आपको, उसने बोला नहीं मुझे नहीं चाहिए। फिर जर्नी वापस हो गई, वो घर आने लग गई। घर आते वक्त क्या देखती है कि वो काव जो अभी कुछ ही मिनट पहले, पंद्रह बीस तीस मिनट पहले, जो काव बहुत ही खुशी से भाग रही थी, दौड़ रही थी, जिसको देख के वो पूरा एक्साइटेड थी, वो काव किसी ने मार दिया, यानी of course hit and run case हो गया। अब वो काव जो है वो डेड है और अब देखने में वो अनप्लेजेंट साइट हो गया, अब थोड़ी ना वो अच्छी चीज़ हुई देखने के लिए, तो वो उसी टाइम बहुत ज़्यादा सैड हो गई। फिर वो घर वापस आई तो वो सीधा घर में गई जहाँ पे उसकी मदर जो है वो क्या कर रही थी, बातें कर रही थी एक आंटी से, और वो बात करते हैं कि वर्ल्ड में ना जाने कितनी ही पॉसिबिलिटीज़ है, और उसका नेचुरली हाँ मुंह से निकल जाता है हाँ हाँ, जिसको वो बाद में मेकअप कर लेती है कि मैंने तो ऐसे ही बोल दिया, बट उसकी मदर को उसकी जर्नी के बारे में पता नहीं चलता। अब पॉइंट्स देखिए यहाँ से, life is transitory, death is uncertain. Uncertain का मतलब है कभी भी आ सकती है। The only certainty the life contain is death. अब लाइफ में जो सर्टेन है कि लाइफ में होना ही होना है वो डेथ है, कब होना है दैट इज अनसर्टेन।
वल्ली की बात करें तो यानी एक तो इसका जो मेन थीम है वो है mystery of life and death. Life का कभी कुछ नहीं पता, कभी भी डेथ हो सकती है। वल्ली के बारे में बात करें तो वो मेच्योर है, क्लेवर है, प्रैक्टिकल है, बियॉन्ड हर ईयर्स, मतलब अपने अपनी उम्र के हिसाब से तो बहुत क्लेवर है। और वर्ड यूज़ करेंगे सेंसिटिव है, देखिए खुश होती है फिर वहीं सैड हो जाती है। एक बार जो गाय को मरा हुआ देखती है उसके बाद वो पूरी जर्नी चुपचाप बैठ के आती है। ऐसा नहीं कि बच्चा बच्चे ने देखा और अवॉइड किया। तो सेंसिटिव है, आपको सेंसिटिव का दूसरा वर्ड यूज़ करना है वॉलेटाइल यूज़ करिए। सेल्फ रिस्पेक्ट उसमें बहुत ज़्यादा है क्योंकि वो किसी भी बात से कन्विंस नहीं होती है, कंडक्टर की बातों में आती नहीं है, तो आप सेल्फ रिस्पेक्टिंग के लिए डिग्निफाइड वर्ड यूज़ कर सकते हैं। फन लविंग है, फन लविंग है तभी उसको बस में जाना था, इंजॉय करती है बाहर का सीन, तो आप उसके लिए जॉवियल यूज़ कर सकते हैं। फुल ऑफ एक्साइटमेंट और एंथुजियाज्म वाली लड़की है, करेजियस है क्योंकि भाई आठ साल के बच्चे को बस में ट्रैवल करने के लिए तो करेज चाहिए ही चाहिए, आप उसके लिए वर्ड यूज़ कर सकते हैं वेलिएंट। डिटरमाइंड है, जो करना है सो करना है। स्मार्ट है, ऑब्जर्वेंट है, क्योंकि पूरी जर्नी अगर उसने करी है या उतना करेज लाया है तो वो सिर्फ देख देख के। Curiosity about the thing surrounding made her towards gaining the worldly knowledge. वही क्यूरियोसिटी, वही इच्छा चीज़ों को जानने की और करने की, उसी ने उसको एक बहुत बड़ी वर्ल्डली नॉलेज से सामने से रूबरू कराया। वो क्या थी? Mystery of life and death. Next chapter necklace. अब नेकलेस क्या है? नेकलेस है माटिल्डा के बारे में, मैडम लोजेल के बारे में। माटिल्डा एक ऑर्डिनरी लड़की है। अब उसको एक ही चीज़ से प्रॉब्लम है कि वो सबसे ज़्यादा एक डिससेटिस्फाइड लेडी है। माटिल्डा के बारे में कभी भी कुछ आएगा तो सबसे पहले तो ये है कि वो सेटिस्फाई नहीं होती है ज़िंदगी से, वो अनहैप्पी है कि वो एक ही तरीके की घिसी पिटी सिंपल ज़िंदगी जी रही है। अच्छा, उसके सपने कैसे? सपने उसके बहुत ग्रैंड, यानी उसको हमेशा लग्जरी चाहिए, पैसा चाहिए। मैडम लोजेल, माटिल्डाज हस्बैंड जो है, he is satisfied with what he has, he is also happy. वो क्लर्क है और बहुत खुश है। अब लोजेल को इनवाइट किया जाता है एक बॉल पार्टी में, क्या कहाँ पे? Minister of public instructions place. अब लोजेल सोचता है कि भाई मेरी वाइफ तो बहुत खुश होगी, यानी मेरी वाइफ को तो वैसे ही लग्जरी लग्जरी बहुत शौक है, अब इतनी बड़ी जगह से इनविटेशन आया वो तो बहुत खुश होगी बॉल में जाने के लिए। लेकिन माटिल्डा तो सुनते ही पागल हो जाती है। वो कहती है मुझे तो जाना ही नहीं है क्योंकि मैं इस लायक ही नहीं हूँ, मेरे पास ऐसे कपड़े ही नहीं है कि मैं जा पाऊँ। अब उसके हस्बैंड बोलते हैं अच्छा ठीक है मैं आपको ड्रेस दिला देता हूँ फॉर फोर हंड्रेड फ्रांस। और फोर हंड्रेड फ्रांस की वो ड्रेस खरीदती है जो कि अगर देखा जाए तो लजेल के हिसाब से बहुत था, उसकी पूरी सेविंग्स थी, लेकिन वो लेने के बाद भी वो बोलती है मैं अभी भी अनहैप्पी, मुझे नहीं जाना। क्यों नहीं जाना? क्योंकि मेरे पास ड्रेस है लेकिन मेरे पास ज्वेलरी नहीं है।
अब माटिल्डा जो है वो क्या करती है, वो ज्वेलरी को बोरो कर लेती है। अब वहाँ तो बॉल पार्टी में वो बन जाती है सेलिब्रिटी, क्योंकि हर कोई उसकी सुंदरता को, उसकी ज्वेलरी को, उसकी ड्रेस को प्रेस कर रहा होता है। फाइनली पार्टी खत्म होती है तो on the way back to home उनको पता चलता है कि ओ शिट, नेकलेस तो खो गया। लोजेल जो है वो पुलिस को इन्फॉर्म करता है, कैब वापस जाती है। अब ये देखो क्या होता है, adversities to award the finder. अब वो क्या बोलते हैं कि भाई हम जो है अवार्ड देंगे अगर किसी को मिल जाए तो, लेकिन फिर भी नहीं मिलता है। अब फाइनली जिसका नेकलेस लिया उसको तो देना ही है, तो वो क्या सोचते हैं, अब हमें नेकलेस को के बदले नया नेकलेस खरीद के देना पड़ेगा। कहाँ चार सौ रुपये फ्रांस जब वो ड्रेस दिला रहा था तो वो उसकी पूरी जमा पूंजी थी और अब उन्हें अट्ठारह सौ फ्रांस देने थे। They borrow eighteen thousand francs most to pay, यानी उसको अट्ठारह सौ, अट्ठारह हजार फ्रांस जो है वो बोरो करने पड़े जस्ट उस नेकलेस को वापस देने के लिए। और इसी अट्ठारह हजार, देखिए उनके लिए वो अमाउंट कितना बड़ा था, उस अट्ठारह हजार की भरपाई करने के लिए, कर्ज उतारने के लिए उनको दिन रात काम करना पड़ा। जो एक सेटिस्फाइड ज़िंदगी वो जी रही थी ना, एक मॉडरेट फैमिली वाली ज़िंदगी, वो भी अब पॉवर्टी, बहुत बुरी पॉवर्टी लाइन में आ गई। दस साल पॉवर्टी ने उसको बूढ़ा और अजीब बना दिया। जब फाइनली दस साल बाद मैडम फॉरेस्टियर उससे मिलती है तो वो लिजेल को देखती है और बोलती है कि अरे, वो पूरा कहानी सुना देती है। तो फॉरेस्टियर ये बोलती है कि अरे नेकलेस तो सिर्फ पाँच सौ रुपये का था, पाँच सौ फ्रेंड्स का था। क्यों? क्योंकि नेकलेस तो नकली था। यानी अगर उसने वो पहले कहानी उसको बता दी होती तो शायद उसको तभी पता चल गया होता कि नेकलेस नकली है। तो यहाँ पे आपकी पूरी स्टोरी किस बात के लिए फोकस करती है? यहाँ पे आपकी पूरी स्टोरी इस बात के लिए फोकस करती है कि the story focuses that one should be content. सबसे पहले जितना है जैसा है आप उसमें सेटिस्फाइड रहिए। आपको हमेशा एक्सपेंसिव आइटम के लिए क्रेव नहीं करना चाहिए, उससे आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। आप जितनी आपकी इकोनॉमिक कैपेबिलिटीज़ है उसमें आप खुश रहिए। ठीक है, आप मेहनत करिए अगर आपको चाहिए तो, लेकिन सिर्फ डिज़ायर कि मुझे चाहिए वो नहीं होना चाहिए। अगर एक्सट्रीम डिज़ायर, देखिए यहाँ पे की थी उसकी एक्सट्रीम डिज़ायर, कैसे? यानी अगर उसका बजट है दो सौ का तो उसको सामान चाहिए अट्ठारह हज़ार का। यही एक्सट्रीम डिज़ायर कि मुझे लैविश आइटम चाहिए, यानी लग्जूरियस आइटम चाहिए, इसने उसके, उसको दुनिया की सबसे बड़ी अनहैप्पीनेस ला दी और उसका माइंड का जो पीस है, शांति है, वो ही उसने ख़त्म कर दी।
पॉइंट्स लर्न क्या करना है देखिए। टू अर इज़ ह्यूमन, गलतियां करना इंसान का काम है, हर इंसान गलती करता है, लेकिन जो कन्फेस कर देता है, यानी जो कन्फेस यानी जो बता देता है, एक्सेप्ट कर लेता है, उसके प्रॉब्लम्स कंपैरेटिवली कम हो जाता है उसके मुकाबले जिसने ये नहीं बताया। इसका सीधा सीधा एग्जाम्पल इसी स्टोरी से आता है। अगर वो पहले बता देती तो उसको पता चल जाता वो 500 फ्रांस का है और उसको 10 साल अनहैप्पीनेस और पॉवर्टी में नहीं काटने पड़ते। तो ये चीज़ आप लिख सकते हैं, to err is human, we all make mistake but confession is important. दूसरा, happy people never compare themselves with others, यानी आपको दूसरे से अपने आप को कंपेयर नहीं करना चाहिए। Always be satisfied with what you have. Madam Loisel के लिए वर्ड्स क्या आएंगे? मैडम लोजेल के लिए वर्ड्स आएंगे इनप्लेकेबल, यानी कभी भी सेटिस्फाई नहीं होना। आप नेवर सेटिस्फाइड भी लिख सकते हैं, पर आपको अगर कोई अच्छा वर्ड लिखना है तो आप लिखेंगे इनप्लेकेबल। सेल्फिश है वो, क्योंकि उसे हमेशा सिर्फ फाइनेंशियली प्रॉस्परस बनना है। इमोशनली भी अनसेटिस्फाइड है वो। साइकोलॉजिकली उसको सिर्फ एक ही साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है कि उसे सिर्फ वेल्दी बनना है। अब ये 10 साल उसे क्या सिखा देते हैं? वो एक सेल्फिश और डिसकंटेंटेड यानी डिससेटिस्फाइड लेडी से सीधा बन जाती है सेंसिबल एंड एप्रिशिएटिव विमेन। अब she imagine herself to be living opposite life of what her true destiny is, the life of meagreness. ये स्टार्टिंग में आप लिख सकते हैं कि वो सोचती है कि मैं जो ये क्लर्क वाली जो ज़िंदगी काट रही हूँ, ये मेरी, मैं इसके लिए बनी ही नहीं हूँ, मैं तो सिर्फ लग्जरीज के लिए बनी हूँ। ये लाइंस को यूज़ करके आप अपने आंसर्स को फ्रेम कर सकते हैं। थीम इसकी यही है, एक तो कन्फेशन कर देना अगर आपने गलती करी है तो, और फिर जितना है आपके पास उससे ही सेटिस्फाइड होना। अब चाहे क्वेश्चन आपको मुहावरे के फॉर्म में, ईडियम के फॉर्म में आए, प्रोवर्ब के फॉर्म में आए, लेकिन इसका थीम इतना ही है। अब नेक्स्ट है हैक ड्राइवर। हैक ड्राइवर में एक है सबसे पहले नरेटर, उसने अपनी ग्रेजुएशन लॉ में कंप्लीट कर लिया और उसने एक बड़ी सी फर्म को ज्वाइन कर लिया, वो है जूनियर असिस्टेंट क्लर्क। उसको एक बहुत ही गंदा सा काम दिया जाता है कि उसको हमेशा समन्स को सर्व करना होता है कोर्ट में। अब ये काम उसे गंदा इसलिए लगता है क्योंकि इस काम की वजह से शहर के ना जाने किस किस गंदे कोने में जाना पड़ता है, क्योंकि भाई जितने भी क्रिमिनल्स और विटनेसेस हैं वो कहीं अच्छी जगह तो छुप कर बैठेंगे नहीं। एक दिन उसे अपॉर्चुनिटी मिलती है कि वो एक गांव में जाएगा। बहुत ही ज़्यादा खुश होता है कि मैं गांव में जाऊंगा। उसको ढूंढना किसको है? उसको ढूंढना है ओलिवर ल्यूटकिन को। वहाँ पे उसे एक हैक ड्राइवर मिल जाता है जो उसे ऑफ़र करता है कि मैं इस गांव के बारे में जानता हूँ, मैं ओलिवर लुटकिन के बारे में जानता हूँ, मैं आपको लुटकिन को ढूंढने में मदद करूँगा। वो उसे कहाँ कहाँ ले जाता है? वो उसे फ्रिट्स की दुकान पे ले जाता है, गस्टाफ की दुकान पे ले जाता है, पूल रूम की दुकान पे ले जाता है, ग्रे शॉप की दुकान पे ले जाता है, और कहीं भी उसको ओलिवर लुटकिन नहीं मिलता।
अब ये इंपॉर्टेंट है कि वो जिस भी जगह जाता है वो लॉयर को बोलता है कि आप मेरे पीछे रहना, क्योंकि आपके सूट बूट को देख के तो कोई भी आपसे डर के भाग जाएगा और पता चल जाएगा कि आप किसी को ढूँढने आए हो, तो मैं आगे जाऊंगा, मैं बात करूंगा, आप मेरे बाद आना। उसको पूरा गांव दिखाता है, कंट्री की लाइफ बताता है। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक बात ये भी है कि वो शुरू में क्या करता है, बातों बातों में ये बात एक्सट्रैक्ट कर लेता है कि वो ओलिवर लुटकिन को ढूँढने क्यों आया है। ठीक है, उसको पता है कि उसको उसको कोर्ट ले जाना है। दूसरी चीज़ वो ये पता करता है कि आपको वापस कब जाना है, ताकि वो उतना समय उसका बर्बाद कर सके और उस हिसाब से प्लानिंग कर सके मुझे कितना देर इसको घुमाना है। अब उन्हें लुटकिन कहीं नहीं मिलता, लेकिन वो बहुत एक ही चीज़ के लिए खुश होते हैं। लॉयर इस बात के लिए खुश होता है कि ठीक है लुटकिन नहीं मिला, इट्स ओके, बट मुझे इतना अच्छा इंसान मिला, मैंने इतना अच्छा इंसान कभी नहीं देखा। नहीं मिलने के बाद फाइनली उन्हें एक इंसान मिलता है और ये बोलता है कि अरे हो सकता है ओलिवर लुटकिन आपको उसकी मम्मी के यहाँ या उसकी माँ के यहाँ मिले। तो वो उसकी मदर के यहाँ जाते हैं। वो बहुत डेंजरस लेडी होती है, वो एक आयरन रॉड लेके उनके पीछे भागती है और ऐसे करते करते वो उसका पूरा टाइम वेस्ट कर देता है। पर कहीं ना कहीं वो लॉयर बहुत सेटिस्फाइड होता है, मतलब वो ट्रेन में भी ये सोच रहा होता है कि हाँ मुझे गाली ज़रूर पड़ेगी, हो सकता है मेरे को जॉब से निकाला जाए, लेकिन कोई बात नहीं, जॉब से भी निकाला जाएगा तो मैं यहीं आऊँगा, क्योंकि ऐसे जैसा इंसान मुझे नहीं मिल सकता। Such a charming man, helpful, kind. तो जब वो वापस जाता है तो उसको बहुत ज़्यादा गाली पड़ती है, यानी बहुत ज़्यादा एंग्री होते हैं उसके चीफ उसके ऊपर, और उसको वापस बोलते हैं कि आप न्यू मुलियन पे यानी उस जगह में वापस जाइए, लेकिन इस बार मैं आपके साथ एक इंसान भेजूंगा जिसने ओलिवर लुटकिन को पहले से देखा हुआ है, ताकि तुम्हें ढूंढने में मदद हो। जैसे ही वो स्टेशन पे जाते हैं, वो लॉयर क्या दिखाता है, वो उसको दिखाता है कि देखो वो ही वो भला इंसान है जिसने मुझे पूरे दिन हेल्प करी ओलिवर लुटकिन को ढूंढने में। और उसका कंपेनियन बहुत हंसता है और बोलता है हाँ हाँ क्यों नहीं, वो तो ज़रूर हेल्प करेगा क्योंकि वो खुद ही ओलिवर लुटकिन है। लॉयर बहुत ज़्यादा एम्बेरस होता है और लुटकिन बड़ा खुश होता है। वो उसकी एक्चुअली बेइज्जती करता है, वो बोलता है कि मैं पूरे गांव को तो तुम्हें दिखा चुका हूँ, दो चार लोगों ने कॉफ़ी शॉप में तुम्हें देखा नहीं, वो बैठे हुए हैं, प्लीज़ वहाँ भी चलो। यानी वो ये कहना चाहता है कि मैं किस सबको दिखाना चाहता हूँ कि किस तरीके से मैंने आपको बेवकूफ़ बनाया। अब इस चैप्टर में से आपको क्या याद करना है, इस चैप्टर में से जो क्वेश्चन आएगा वो सीधा सीधा यही है कि जो दिखता है वो होता नहीं है। अपीयरेंसेस आर डिसेप्टिव, यानी अपीयरेंसेस धोखा देती हैं। इसके लिए आप शेक्सपियर की एक लाइन यूज़ कर सकते हैं, the man may smile and smile and yet be a villain. एक इंसान जो सिर्फ स्माइल करता है और हंसता जाता है, ज़रूरी नहीं है वो अच्छा इंसान हो, वो विलन हो सकता है।
डिसेप्शन एंड स्मार्टनेस, इसका एक थीम ये भी है कि जो विलेजेस को माना जाता है कि वो इनोसेंट हैं, वो स्मार्ट नहीं हैं, उनको ये चीज़ें नहीं आती हैं, इसका लिटरेसी और इलिटरेसी से लेने कोई लेना देना कुछ नहीं है। हैक ड्राइवर एक विलेज में बिलोंग, विलेजर यानी विलेज को बिलोंग करने वाला इंसान ज़्यादा पढ़ा लिखा ना होने के बावजूद इतना एक्स्ट्रा स्मार्ट निकलता है कि एक पढ़े लिखे लॉयर को वो घुमा देता है। तो यानी ये जो डिसेप्शन और स्मार्टनेस है ये विलेजेस में उतनी ही है जितना एक सिटी ड्वेलर में होती है। अ टिश्यू ऑफ लाइज, ये आप यूज़ कर सकते हैं, दिस इज़ ईडियम। इसका मतलब होता है एक पूरी कहानी जो कि झूठ से भरी हुई है। लॉयर के लिए आप वर्ड यूज़ कर सकते हैं गलिबल, यानी इनएक्सपीरियंस्ड, नया है तभी वो इतनी जल्दी बातों में आ गया। एक्सपीरियंस्ड होता तो फिर भी एक बात को एक क्वेश्चन डाउट तो हमेशा रखना चाहिए, पर उसने तो हैक ड्राइवर पे ब्लाइंडली भरोसा कर लिया और डाउट तक भी नहीं रखा। तो यानी वो इनएक्सपीरियंस्ड है, इसीलिए वो ईजिली उसकी बातों में आ गया और वो फूल हो गए। यानी आपको उतना आसानी से ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। यही इसकी मेजर थीम है, इसी में से क्वेश्चन आएगा। एक तो जो दिखता है वो होता नहीं है, और दूसरा विलेजर्स या लिटरेसी और इलिटरेसी का या विलेजर और सिटी ड्वेलर का स्मार्टनेस से लेना देना कुछ नहीं है। नेक्स्ट है भोली। ये भोली जो है वो सुलेखा के बारे में है। एक ही बार हम सुलेखा पढ़ते हैं शुरू में, इसको पूरे चैप्टर में इसको भोली बोला जाता है। भोली का मतलब ही होता है जो सीधा साधा हो, यानी सिंपलटन। उसके जो फादर है रामलाल, वो हमेशा इसी टेंशन में रहते हैं कि वो जो स्टैमरिंग करती है, यानी हकलाती है, और उसके पूरे फेस पे पोक मार्क्स हैं, यानी दाग बने हुए हैं। अब एक दिन तहसीलदार उसे बोलता है कि भाई तुम जो हो रामलाल, तुम, तुम तो खुद ही एक ज़मींदार हो, अगर तुम बच्चे को स्कूल नहीं भेजोगे तो गांव क्या सीखेगा, तो तुम अपनी बेटी को स्कूल भेजो। तो भोली उस दिन बहुत वरीड होती है, क्योंकि भोली क्या है ना, इग्नोर्ड चाइल्ड है, यानी क्योंकि वो बच्ची ऐसी है तो उसको और पैम्पर करने की जगह उल्टा उसे इग्नोर किया जाता है, ना के हिसाब से उसको वैल्यू दी जाती है, ना नहलाया जाता है, ना धुलाया जाता है, कुछ भी नहीं किया जाता उसको। उस दिन उसको नहलाया जाता है, सिस्टर के कपड़े पहनाए जाते हैं, तो वो बड़ा शॉक्ड होती है कि मुझे कहाँ ले जा रहे हैं, कहीं देने तो नहीं ले जा रहे हैं। वो बहुत डरती है। फाइनली उसे ले जाते हैं स्कूल। उसे वहाँ एक टीचर मिलती है जो बहुत काइंड है और बहुत पोलाइट है। वो स्टैमर करती है, सब मजाक उड़ाते हैं, लेकिन टीचर वहीं पे सबको रोक के उसको मोटिवेशन देती है कि तुम्हें बोलना है तुम बोलो। उसको इतना एनकरेज करती है कि तुम्हें पढ़ना है और कॉन्फिडेंस से बोलना है। इतना करने से ही भोली के अंदर होप आ जाती है। इस चैप्टर में कहीं नहीं बताया कि उसने क्या अचीव किया, कहाँ गई, कितनी बार स्कूल में बोला, कुछ नहीं। इतना सा इंसिडेंट बताया है कि उसके बाद से उसका जो कॉन्फिडेंस है वो आ जाता है कि मैं भी नॉर्मल बोल सकती हूँ। सालों साल निकल जाते हैं और पेरेंट भोली के क्या बोलते हैं कि इसको अब शादी किया जाए, लेकिन क्योंकि वो बदसूरत है, क्योंकि उसके पोक मार्क्स हैं, और उसके पेरेंट्स इतने इग्नोरेंट हैं कि उसके पेरेंट को अभी तक ये नहीं पता कि भोली अच्छे से बोल सकती है, वो पढ़ सकती है। वो कहते हैं स्टैमर करती है, अच्छे से बोलती नहीं है, भोली यानी थोड़ी सी पागल है। पागल इसलिए क्योंकि बचपन में उसको कोई इंजरी हुई थी तो माना जाता है कि वो उसी लिए थोड़ी सी मेंटली अपसेट है। तो कोई तो इससे शादी करने से रहा। एक लंगड़े बूढ़े इंसान से जो ऑलरेडी मैरिड था उससे उसकी शादी कर देते हैं, जो कम से कम भोली के दो गुने उम्र के होगा, यानी उसके फादर की उम्र के होगा। और इसलिए कर देते हैं क्योंकि वो रिच है और कोई डिमांड भी नहीं कर रहा है डाउरी की, यानी उसने कोई दहेज नहीं मांगा है। और ये सब भी छोड़ दिया जाए तो वो इस बात के लिए शादी के लिए हाँ करते हैं कि इससे शादी करेगा तो करेगा कौन, अगर कोई बूढ़ा इंसान भी शादी कर रहा है तो कर दो इसकी। वेडिंग के डे पे अब देखिए क्या होता है। वेडिंग के डे पे नॉर्मल ही रहता है। पहले उसने खुद बोला था कि डाउरी नहीं मांग रहा है, लेकिन क्या होता है उसे घूंघट के नीचे जो है वो भोली का ओरिजिनल चेहरा दिख जाता है, यानी उसको स्पोक मार्क्स दिख जाते हैं। और वो दाग धब्बे देख के वो तही तभी के तभी बोलता है मैं शादी नहीं करूँगा, और अगर मैं शादी करूँगा तो मुझे पाँच हज़ार रुपये चाहिए, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसके पूरे फेस पे धब्बे हैं और वो बदसूरत है। हालांकि वो खुद भी इंसान बूढ़ा है, लंगड़ा है, लेकिन वो मैटर नहीं करता। तो यहाँ पे वो उससे बोलता है कि मुझे पाँच हज़ार रुपये दो वरना मैं अभी के अभी वापस चला जाऊँगा। अब उसके फादर तो जो है वो पूरा अपना सर झुका देते हैं कि मैं इतना ही दे सकता हूँ, आप इतने में ले लीजिए। लेकिन भोली उस टाइम पे क्या करती है, अपना पर्दा उठाती है, यानी अपनी घूंघट उठाती है और बोलती है मुझे इससे शादी नहीं करनी है। और लोग जो हैं, गांव के लोग, गांव के लोग ठहरे, उसी टाइम उसके बारे में बातें कर रहे होते हैं और बोलते हैं कि कितनी शेमलेस लड़की है ये, एकदम शर्म नहीं है इसमें। और वो तभी बोलती है कि मुझे शादी नहीं करनी है, और वो गांव वालों के सामने एकदम क्लियर आवाज़ में कॉन्फिडेंट तरीके से बोलती है। अब उसका फादर जो है वो पूरा का पूरा सदमे में, दुख में, क्योंकि तुमने इसको तो भगा दिया लेकिन तुमसे अब शादी करेगा कौन फ्यूचर में। जिसका वो रिप्लाई देती है कि ज़रूरी नहीं है शादी करना, मैं आपकी सेवा यानी आपका, I look after you, I take care of you throughout the life, और जिस स्कूल से मैंने सब कुछ सीखा है मैं उसी स्कूल में जाकर पढ़ाऊँगी। ये सब कोने में खड़े होकर उसकी टीचर देख रही होती है और वो बहुत ही ज़्यादा प्राउड फील करती है कि भोली क्या थी और क्या बन गई। जो भोली मेरे पास स्टैमर करते हुए आई थी वो भोली आज कॉन्फिडेंटली अपने लिए लड़ रही है और किसी से घबरा नहीं रही है। यहीं पे भोली चैप्टर ख़त्म होता है। पॉइंट्स आपको भोली के लिए क्या लर्न करने हैं। एक तो फैमिली का इम्पैक्ट, इसका भी कंपेयर होता है कॉन्ट्रास्ट में एब्राइट के घर से। एब्राइट की मम्मी एक्स्ट्रा हेल्प करने वाली, कभी उसका विल टूटने ना देने वाली, और भोली के पेरेंट उसको इग्नोर करने वाले।
Bholi fails to develop self confident, क्यों नहीं सेल्फ कॉन्फिडेंस आया? उसके पेरेंट्स की वजह से ही नहीं आया। जब पेरेंट्स ही सपोर्ट नहीं करेंगे तो कॉन्फिडेंस कहाँ से आएगा? फिर आपको ये आप ये लाइन यूज़ कर सकते हैं कि फैमिली सपोर्ट और इमोशनल सिक्योरिटी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपके अपने बच्चों को प्रॉपरली डेवलप कराना है तो। फिर वो बच्ची थोड़ी सी डिसेबल्ड थी, थोड़ा प्रॉब्लम था, तो ये आप लिखेंगे डिसेबल्ड चिल्ड्रन, यानी इसमें से कुछ भी थीम आ सकती है कि डिसेबल्ड चिल्ड्रन को इंक्लूसिव एजुकेशन, यानी आपको उनको भी इक्वली ट्रीट करना चाहिए, उनको भी उतना ही राइट है, उनको भी इनकरेज करना चाहिए और उनको भी एडुकेट करना चाहिए। फिर यहाँ पे डाउरी एक सोशल इविल आ सकता है, क्योंकि उसके जो हस्बैंड है वो सिर्फ इतना देखने के बाद कि वो बदसूरत है वो डाउरी की डिमांड कर लेते हैं। फिर यहाँ पे टीचर और मोटिवेशन का रोल आता है कि वही भोली, भोली तो भोली थी, वो थोड़ी ना चेंज हो गई थी, लेकिन एक मोटिवेशन ने, एक एनकरेजमेंट ने उसके लिए क्या मिरेकल कर दिया कि वो बच्चा क्या से क्या बन गया। फिर अगर भोली की अपनी ही बात की जाए तो भोली की perseverance, perseverance means regular constant effort देते रहना, कंसिस्टेंसी मेंटेन करना और डिटर्मिनेशन के मैं करके दिखाऊंगी। तो वही स्टैमर करने वाली लड़की, क्योंकि टीचर ने तो सिर्फ मोटिवेट किया था, काम तो भोली नहीं किया, तो यानी वो स्टैमर करने वाली लड़की ऑल ऑफ अ सडन बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो गई और सभी को उसके टुवर्ड्स जवाब देने लग गई, यानी सभी अपने जो अपने ऊपर होने वाले अत्याचारों के अगेंस्ट वो खड़ी हुई और सबके सामने उसने कॉन्फिडेंटली अपने पॉइंट्स को प्रूव किया। नेक्स्ट है the tale of Custard the dragon. ये है एक पोम, ये भी मैंने आपको इंडिविजुअली अपने यूट्यूब चैनल पे करा दी है, लेकिन जस्ट एक जिस्ट ले लेते हैं इसका भी, क्योंकि सभी चैप्टर्स कवर कर रहे हैं हम। The tale of Custard the dragon एक बैले है, एक ह्यूमरस, एक हंसी मजाक वाली पोम है, जो कि एक कावर्ड यानी एक डरपोक ड्रैगन के बारे में जिसका नाम है कस्टर्ड। अब यहाँ कस्टर्ड एक लेडी का पेट है, एक लड़की का पेट है जो है बेलिंडा। एक छोटी सी लड़की है, वो कहाँ रहती है? एक वाइट हाउस में रहती है और उसके साथ कुछ पेट्स रहते हैं। भाई ये फैंटेसी वर्ल्ड है उसका, क्योंकि वो एक ड्रैगन को पाल रही है। एक बिल्ली है जिसका नाम इंक है, एक माउस है जिसका नाम ब्लिंक है, एक येलो कलर का कुत्ता है जो कि नहीं होता है येलो कलर का कुत्ता, तो यहाँ पे उसका नाम मस्टर्ड है, और एक उसके पास ड्रैगन है जिसका नाम कस्टर्ड है। ये पोम ये बोलती है कि सभी लोग ब्रेव हैं, बेलिंडा भी ब्रेव है, इंक, ब्लिंक, मस्टर्ड सब ब्रेव है, बट कस्टर्ड एक ऐसा है जो कावर्ड है। और कंपैरेटिवली कंपेयर भी किससे किया है? एक को बियर से, टाइगर से, लॉयन से, जबकि जो कि सबसे ज़्यादा डेंजरस माने जाते हैं। और कस्टर्ड के लिए क्या बोला जाए कि सारा दिन रोता ही रहता है, अब फिर क्या होता है, पोम के बीच में एक पायरेट आ जाता है। पहले तो उसने ड्रैगन की इमेज बताई है, कार्टून कैरेक्टर ले लीजिए ड्रैगन का, अपने आप आपके दिमाग में आएगा। शार्प टीथ है, सर के ऊपर स्पाइक्स बने हुए हैं, मुंह उसका फायर प्लेस जैसा है क्योंकि वो आग उगलता है, नोज उसकी चिमनी जैसी है और उसके टोज जो हैं वो शार्प हैं। अब एक नाइट क्या होता है, अचानक से एक पायरेट आता है। पायरेट के हाथ में क्या है, पिस्टल्स है और एक डैगर है, उसका शार्प नाइफ है, फिर बड़ी बड़ी काली सी दाढ़ी है, एक लकड़ी का लेग है। उसका अपीयरेंस देख के ऐसे पता चल रहा है कि वो हाय हेलो तो करने आएगा नहीं, वो तो मारने आएगा, यानी वो हार्म करने आया है। अब जो अपने आप को सो कॉल्ड ब्रेव बन रहे थे, बेलिंडा, इंक, ब्लिंक, मस्टर्ड, सब के सब भाग जाते हैं। चूहा चूहे के बिल में, इंक जो है वो बेसमेंट में, मस्टर्ड जो है वो चीख के कहीं छुप जाता है और बेलिंडा भी गायब हो जाती है। और जिसको लोग कावर्ड बोल रहे थे वही ड्रैगन जो है वो आगे आता है। वो सिर्फ उसको टैकल नहीं करता, वो उसको निगल जाता है और सबकी लाइफ जो है वो कस्टर्ड ही बचाता है। वो उसको हग्स करती है, किसेस करती है, मस्टर्ड उसे लिक करता है, इंक और ब्लिंक डांस करते हैं। अब ये सब करने के बाद उन्होंने thank you तो कर दिया, उसी मोमेंट उनको वो डाइजेस्ट कहाँ होता है, उन्हें बोस्टिंग की आदत है। बोस्टिंग का मतलब होता है अपना मुंह मियाँ मिट्ठू, अपनी बड़ाई करते रहना। अब यहाँ पे वो दोबारा बोलने शुरू कर देते कि अरे मैं तो तुमसे दो गुना ज़्यादा ब्रेव होता अगर ये ना होता तो, मैं तुमसे अच्छा कर पाता, मैं तुमसे अच्छा कर पाता। और बेचारा कस्टर्ड तभी भी ये बोलता है कि हाँ आप सभी मुझसे ब्रेव हो और मैं एकदम ही ब्रेव नहीं हूँ। यहाँ पे पोएट क्या बोल रहा है, यहाँ पे पोएट ये दिखाना चाहता है कि एक टिमिड पर्सन जो है, यानी एक शाई पर्सन जो है, वो ही एक्चुअली इस पूरी पोम में हीरो निकलता है। जब टफेस्ट सिचुएशन आती है, जब बुरी सिचुएशन आती है, तो वो ही सबसे बढ़िया अपने आप को प्रूफ करके दिखाता है। Points to learn from Custard the dragon. देखिए, टूट्स वन ऑन होन, इसका मतलब toots one one's on own horn का मतलब है कि अपना ही भोपू बजाते रहना, that means अपनी बड़ाई करते रहना, जो चारों कैरेक्टर्स करते हैं। या फिर उसको बोलते हैं ब्लो वंस ओन ट्रम्पेट, खुद ही का बजाते रहना, खुद ही का भोपू बजाते रहना, ट्रम्पेट बजाते रहना, इसलिए क्योंकि खुद की बड़ाई करते ही जाना। अब यहाँ पे जो आपका थीम निकलता है, यानी आपका जो एनालिसिस निकलता है, वो ये है कि action speaks louder than word. Action speaks louder than word मतलब बोलने से कुछ नहीं होता, करके दिखाना चाहिए, जो एक्चुअली कस्टर्ड ने करके दिखाया। What you do is more significant than what you say, जो आप करते हैं वो ज़्यादा मायने रखता है रादर देन जो आप बोलते हैं।
A man ought not to be deemed by his words but by his works. यानी एक इंसान अपने वर्ड से डीम नहीं होता, अपने वर्क से होता है। कस्टर्ड जो है वो ये प्रूव करता है कि जस्ट because उसका कंफर्ट जोन है कि उसको सेफ केज चाहिए, इसका मतलब ये नहीं है कि उसकी लाइकिंग्स और डिसलाइकिंग्स के हिसाब से उसको कावर्ड बोला जाए। फिर इसके अंदर एक ये भी थीम निकलती है कि ब्रेवरी और करेज ऐसी चीज़ है जो ऑन द स्पॉट आती है। मतलब आपके सामने अगर कोई गन लगा के खड़ा है तो ही तो आप ब्रेवरी दिखाएंगे, या घर में चाय पीते पीते भी मैं ब्रेव हूँ, मैं ये कप खुद उठा दिया ब्रेव हूँ। तो ब्रेवरी और करेज जो है वो सिचुएशनल है, जब सिचुएशन आएगी तब आएंगे और स्पॉन्टेनियस खुद ही आता है, ये बोलने और शो ऑफ करने वाली चीज़ नहीं है। और एक चीज़ इसमें और निकलती है, कस्टर्ड का कैरेक्टर। कस्टर्ड जो है वो एक्शंस में बिलीव करता है, वर्ड्स में बिलीव नहीं करता, और बहुत हम्बल है। बहुत हम्बल है मतलब वो उनकी बातों को काटता नहीं है, ये नहीं बोलता है कि तुमने कुछ नहीं किया, मैंने ही सब कुछ किया, तुम तो बकवास कर रहे हो, नहीं, वो चुपचाप अग्री करता है, क्योंकि उसको इस सब में से कुछ लेना देना ही नहीं है, उसको ये मानता ही नहीं है कि बोलने से कुछ होता है। तो वो आराम से अग्री करता है कि अच्छा ठीक है, आप सब सही हैं और मैं गलत हूँ। नेक्स्ट पोम है एनिमल्स। देखिए तीन ही पोम्स आ रही हैं, अमेंडा, एनिमल्स और टेल। अब एनिमल्स क्या है, ये अगर थीम के हिसाब से देखी जाए तो एक बहुत अच्छी पोम है। यहाँ पे पोएट एनिमल्स को ही प्रेज करता रहता है। उसका कहना है कि एनिमल हमसे लाख गुना बेटर हैं, और लेकिन वो ये कहता है कि एनिमल्स में वही सब क्वालिटी है जो एक ज़माने में कभी हम में हुआ करती थी और अब हमने वो लूज़ कर दी है। यानी better than human being for possessing all such qualities जो हमने लूज़ कर दी है। वो एनिमल्स को क्या बोलता है कि वो डिस्क्राइब करता है कि मेरी इच्छा है मैं खुद भी एनिमल बन जाऊं। क्यों? क्योंकि वो हमसे बेटर है। ह्यूमन बीइंग ग्रीडी है, जेलेसी से भरा हुआ है। उसका ऑपोजिट देखा जाए तो एनिमल्स एकदम काम है, सेल्फ कंटेन्ड, मतलब खुद ही खुद में सेटिस्फाइड। एनिमल्स खुश हैं जो भी उनके पास है, कोई किसी के नीचे सर नहीं झुकाता, कोई किसी का स्लेव नहीं है, कोई किसी का राजा नहीं है। वो कभी कंप्लेंट्स नहीं करते हैं कि हमारे पास ये मिजरीज है, ये दुख है, ये सुख है, ये है, वो है। कभी कंप्लेंट्स नहीं करते हैं, कभी अपने किए पे पछताते नहीं हैं, कभी इंसान की तरह कर्मों से ये होता है, ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, ये सब चीज़ें नहीं बोलते हैं। On the other hand human being हमेशा कंप्लेन करता है अपनी मिजरीज के लिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंस देता है अमीर और स्ट्रांग लोगों को। पूरी ज़िंदगी रेस्टलेस रहता है। क्यों? क्योंकि कुछ गलत किया है उसके लिए पछतावा होता है, और हमेशा लग्जरी के पीछे भागता रहता है। एनिमल्स जो हैं वो अपनी रिलेशनशिप के लिए बहुत ऑनेस्ट हैं। वो ऐसे नहीं है कि कोई रिच है कोई अमीर है उसी को वैल्यू देंगे, उन्हें जिसको वैल्यू देनी है वो देते हैं, क्योंकि उनके बीच में कोई क्लास ही नहीं है।
तो वो जो है वो एक ऐसी लाइफ जीते हैं जो ऑनेस्टी, ग्रीड है ही नहीं, जेलसी है ही नहीं और उसी से भरा हुआ है। और ये टोकन जो है वो पोएट बोलता है, ये वॉल्ट विटमैन ये बोलते हैं कि वो ही टोकन ऐसा है, उसका कहने का मतलब है कि ये मुझे वही चीज़ें दिखा रहे हैं जो कभी हम में ही थी। तो वो ये नहीं कहना चाहता कि इंसान बुरे हुए, कहना चाहता है कभी हम भी अच्छे थे लेकिन हम बुराई की तरफ जाते जा रहे हैं, हम अपने वैल्यूज़ को छोड़ते जा रहे हैं और हमें देख देख के एनिमल्स तक ने हमसे वैल्यूज़ सीख ली है। एनिमल से आपको याद क्या करना है कि डिज़ायर एक पागलपन होता है, एक मेनिया मतलब एक पागलपन होता है कि मुझे ये चीज़ चाहिए, मुझे ये चाहिए, ये इंसान में भरा पड़ा है। फिर आप एग्जाम्पल्स दे सकते हैं कि एनिमल्स जो है वो ही वर्च्यूज दिखाता है जो कभी इंसान के अंदर थी, यानी सभी इंसान के अंदर था ही, हमने खुद ही लूज किया है। इट इज़ नॉट कंप्लेनिंग, यानी सिचुएशन को कंप्लेन करने से कुछ नहीं होता, सिचुएशन को एक्सेप्ट करने से चीज़ें अच्छी होती हैं। सो डोंट कंप्लेन। फिर है आपका हैप्पीनेस का सिंबल की यही है कॉज ऑफ डीजनरेशन। ये पूछा जा सकता है आपसे कि क्या कारण है कि ह्यूमन में अगर ये सब वैल्यूज़ थी, जो वॉल्ट विटमैन का कहना है कि एनिमल ने ह्यूमन से ही सब कुछ लिया है, तो अगर ह्यूमन में ये वैल्यूज़ थी तो ये कहाँ चली गई। फिर इस तरीके से आपको पूछा जाता है that the friend's eye is a good mirror, यानी फ्रेंड्स आई, आपकी फ्रेंड की आंख आपके लिए सबसे बड़ा मिरर है। यहाँ पे आपका फ्रेंड कौन है? एनिमल। वो एनिमल आपको एक शीशा दिखा रहा है कि आप खुद कैसे थे, वो आपको रियलिटी चेक दे रहा है कि आप कैसे थे और कैसे बन गए हैं। फिर we must not cry at our conditions, rather we must either try to accept it और इम्प्रूव। हमें क्या करना चाहिए? हमें किसी भी कंडीशन पे रोना और कंप्लेन नहीं करना चाहिए, या तो उसको एक्सेप्ट कर लो या फिर उसको इम्प्रूव कर लो। क्योंकि हम जो है अपनी वैल्यूज़ तो इसीलिए ख़राब कर रहे हैं ना, क्योंकि हम मटेरियलिस्टिक होते जा रहे हैं, हम चीज़ों के पीछे भागते जा रहे हैं, हमें पोजेशन से प्यार होने लग गया, हम रिलेशनशिप्स को मैटर नहीं करते। फिर सिविलाइजेशन, यानी जब से सिविलाइजेशन, जब अर्ली मैन थे तो, तो कोई अमीर गरीब थी नहीं, सभी को पत्ते ही पहनने थे, सभी को लकड़ी ही जलानी थी, सबको जानवर मार के खाना था। जब से सिविलाइजेशन से आई है, जब से सिविलाइजेशन आई है, आदमी जो है ना अपना ही ट्रू नेचर भूल गया और वो एक फॉल्स यानी एक गलत रास्ते पे चल गया। यही सब थीम से आपको क्वेश्चन आएगा और इनमें से कुछ लाइंस जो है आप एज इट इज यूज कर सकते हैं। अमेंडा, अमेंडा एक अडोलेसेंट लड़की है, वो हमेशा अपनी मदर से इंस्ट्रक्शंस ही लेती रहती है, ये करो ये नहीं करो, ये करो ये नहीं करो। जैसे कि शोल्डर को हंच करके यानी झुका के मत बैठो, सीधा बैठो, होमवर्क करो, घर साफ करो, चॉकलेट नहीं खाना। हालांकि मदर उसकी बोल सही रही है कि चॉकलेट नहीं खाना, आपको एक्ने हो जाएंगे, बट बात है कि वो बोल कैसे रही है।
ऑल द टाइम अब इतना अमेंडा डिस्कनेक्ट करती है अपनी मदर से, इतना ज़्यादा अलग है वो अब अपनी मदर से, क्योंकि नेगेटिविटी आ गई है उसके अंदर, तो वो अजीब अजीब सी सोच रखती है। सोचो उसको इतना ज़्यादा अजीब लगता है कि वो अब हर चीज़ जितनी भी ड्रीम करती है, जितनी भी उसकी फैसिनेशंस है, वो सारी फैसिनेशन उसको अकेला ही दिखाती है अपने आप को। वो एमरल्ड सी में है, यानी वो हरे कलर के सी में है, और अकेली मरमेड बनना चाहती है, वो मरमेड पार्टनर्स भी नहीं चाहती। फिर वो एक ऑर्फन बनना चाहती है कि माँ बाप ही ना हो मेरी, मैं अनाथ हूँ, मैं गली में घूमूँ, जानबूझ के बेयरफुट घूमूँ और मेरे पैर पे डस्ट लगे और मुझे कोई डांटने वाला ना हो। फिर मैं रापुंजल बन जाऊँ। रापुंजल उसको क्लियरली पता है कि रापुंजल एक विच ने उसको टार में बंद किया था, लेकिन वो फिर भी रापुंजल बनना चाहती है क्योंकि कम से कम टार में अकेले रहने मिलेगा उसे, उसके आसपास ऐसा कोई नहीं होगा जो उसे नैग करे। तो यानी वो नैगिंग से इतना ज़्यादा परेशान है कि वो ऐसा नहीं कि सिर्फ मदर से हटना चाहती है, वो एक्चुअली दुनिया से ही हटना चाहती है और अकेले रहना चाहती है। अब जो भी उसको बोला जा रहा है उस पर कुछ चीज़ पे ध्यान नहीं देती। अब उसकी मदर इसलिए उसको बोलती है वो बहुत मूडी है, मुंह लटका के बैठ जाती है। तो हर बच्चा जो कंट्रोल्ड होता है और इंस्ट्रक्ट होता है उसको जो है to do one thing और द अदर, बच्चे की एक सर्टेन हैबिट होती है। पेरेंट को उन हैबिट को ठीक करना सिखाना चाहिए और सिखाते हैं उनके बेनिफिट्स के लिए। चिल्ड्रन की कोई आदत क्यों है, मतलब ये जो नैग से चिढ़ जाना और इमेजिनेशन करना, क्योंकि उनको फ्रीडम बहुत पसंद है और वो घर में ना कैप्टिवेटेड फील नहीं करना चाहते, वो एक्चुअली घर में फ्री फील करना चाहते हैं और वो तभी करेंगे जब उनके ऊपर ऑल द टाइम इंस्ट्रक्शंस नहीं होंगे। अब वो पोलाइटली उसको बोल सकती थी to mend those habit, but she seem to live in her own world and she is moody. A point आपको अमेंडा से क्या याद करना है, पहला कि कोई भी बच्चा, पहली चीज़ ये नहीं कह सकते कि पेरेंट्स को बॉयकॉट कर दीजिए, कोई भी बच्चा पेरेंट्स की केयर और प्रोटेक्शन के बिना लाइफ सर्वाइव नहीं कर सकता। बट उसके साथ आप एक क्लॉज ऐड करेंगे कि कभी-कभी पेरेंट्स इतने ओवर पॉजेसिव, इतने ओवर प्रोटेक्टिव, इधर ओवर एंक्शियस हो जाते हैं कि चीज़ों को समझाने की जगह वो प्रेशर में चिल्लाने लगते हैं। फिर आप ये लाइन ये यूज़ कर सकते हैं कि ग्रोइंग अप एक ऐसा फेज है जिसमें आपको बहुत स्पेस चाहिए। अगर वो स्पेस आपको नहीं मिलेगी तो आपको घुटन फील होने लग जाएगी और वहीं पे आप डिस्कनेक्ट करने लग जाएंगे अपने ही रिलेशनशिप से। पर यहाँ पे देखिए नेगेटिव दिखाना है, लेकिन इतना नेगेटिव नहीं दिखाना, तो अपनी लाइन आप यहाँ से शुरू कर सकते हैं कि कोई भी ये रिफ्यूज़ नहीं कर सकता, कोई भी ये चीज़ मानने से इनकार नहीं कर सकता कि पेरेंट का एक बहुत ही पायस रोल है।
और वो रोल टीचर्स, पेरेंट्स और एल्डर्स का हर इंसान की ज़िंदगी में होता है जो कोई मना नहीं कर सकता। फिर आप ये लाइन यूज़ कर सकते हैं कि ग्रूमिंग यानी किसी बच्चे को ग्रूम करना, सिखाना, होलिस्टिक डेवलपमेंट यानी ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए पेरेंट्स की पर्सनालिटी मेन होती है। पेरेंट्स की पर्सनालिटी और पेरेंट्स का एटीट्यूड ही है जो बच्चे की पर्सनालिटी और बच्चे के बिहेवियर में दिखता है। तो parent has to behave in that way जैसा वो अपने बच्चे से बिहेव करवाना चाहते हैं। अगर नैगी पेरेंट्स होते हैं, अगर वो चीखते हैं तो बच्चे में वही नेगेटिविटी दिखती है। तो सिखाना है लेकिन ओवर प्रोटेक्टिव, ओवर एंक्शियस होके कमांडिंग नहीं बनना है। You have to teach them not to command. Sermon at Banaras, ये मैंने आपको पढ़ाया था। सरमन एट बनारस, दो चीज़ें हैं इसमें, एक तो किस्सा गौतमी का किस्सा और एक आपका गौतम बुद्धा का। पहले तो गौतम बुद्धा की बात करते हैं। रॉयल फैमिली में पैदा होते हैं, सिद्धार्थ गौतम उनका नाम होता है। उन्हें अब महल में रह रहे हैं तो गरीबी के बारे में जानते ही नहीं है, दुख के बारे में जानते ही नहीं है, सब चीज़ तो हाथों पे के इशारों पे होती है। शादी हो जाती है उनकी, बच्चे हो जाते हैं, दस साल तक वो अपनी किंग की ज़िंदगी बिताते हैं। एक बार बाहर कहीं जा रहे होते हैं तो फिर उन्हें फ्यूनरल दिखता है, फिर एक भिखारी भीख मांगते हुए दिखता है, एक बूढ़ा इंसान दिखता है। ये देखते ही उनका, ये साइट देखते ही उनके दिमाग में आता है कि दुनिया में कितना सफरिंग्स हैं और मुझे अब एनलाइटेंड होना है, यानी मुझे एनलाइटनमेंट चाहिए, मुझे अब ज्ञान चाहिए, ये जो वर्ल्डली सैक्रिफाइसेस और सफरिंग्स और पेन्स है, मुझे इसका ज्ञान चाहिए। तो वो पीपल ट्री के अंदर मेडिटेट करने लग जाते हैं और सात दिन के अंदर उन्हें एनलाइटनमेंट मिल जाती है और वो बुद्धा, गौतम बुद्ध के नाम से जाने जाते हैं। बुद्धा यानी बुद्धि वाले। बुद्धा जो अपना पहला सरमन जो है वो बनारस में ही देते हैं। सरमन होता है रिलीजियस लेक्चर, वो बनारस में ही देते हैं। और वहाँ पे उन्हें मिलती है किसा गौतमी, एक लेडी जिसका बच्चा मर गया है और वो अपने बच्चे के गम में इतना पागल हो गई है कि वो एक मरे हुए बच्चे को उठा के घूम रही होती है और बोलती है कोई तो ऐसा मेडिसिन दे दीजिए जिससे मेरा बच्चा जिंदा हो जाए। अब लोग पहले उसके ऊपर बहुत हंसते हैं, कुछ लोग उस पर तरस भी खाते हैं और एक इंसान उसे बोल देता है कि एक काम करो, तुम बुद्ध के पास चले जाओ, अगर तुम बुद्ध के पास जाओगे तो वो तुम्हें हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन देंगे। इसी खुशी में वो भागा दौड़ा बुद्ध के पास जाती है। गौतम बुद्ध से सिर्फ इतना बोलते हैं कि आप मुझे किसी घर से सरसों के दाने ला दीजिए, वो बहुत खुश होती है। पर वो आगे एक क्लॉज ऐड करते हैं कि सरसों के दाने ऐसे घर से होने चाहिए जहाँ पे आज तक किसी friend, brother, sister, father, mother किसी की भी डेथ ना हुई हो। किसा गौतमी को ऐसा कोई घर ही नहीं मिलता जिसमें आज तक किसी फैमिली मेम्बर का लॉस ना हुआ हो। वहीं पे जब वो बैठी होती है तो एक स्ट्रीट लाइट जल रही होती है, बुझ रही होती है, उसे एक अचानक से दिमाग में आता है कि जो भी इंसान में आया है, जो भी चीज़ है उसको ढलना तो है ही, तो मैं इतनी सेल्फिश कैसे हो सकती हूँ।
मेरे ही घर में डेथ नहीं हुई है। मैं आज पूरा गांव घूम के आई हूँ और ऐसा एक घर मुझे नहीं मिला जहाँ पे डेथ नहीं हुई, यानी death is common to all. और एक रास्ता है that led man to immorality. हाँ, एक ही तरीका है कि आप इमॉर्टल बन सकते हैं। इमॉर्टल का मतलब ये नहीं है आप मरेंगे नहीं, मरेंगे, लेकिन इमॉर्टल आप कैसे बनाओ, इमॉर्टैलिटी आपके अंदर कैसे आ सकती है जब आपको किसी से मोह ही ना हो। सारी सेल्फिशनेस छोड़ दीजिए, ये नहीं कि ये मेरा है और मेरे पास रहना चाहिए। गौतम बुद्धा बताते हैं कि ह्यूमन का जो लाइफ है ना वो पेनफुल है, सफरिंग्स उसके अंदर है, और जितने लोग आए हैं उनको लाइफ से जाना ही जाना है। He who is off lamentation and grief shall have peace of mind. जिसने दुख को छोड़ दिया उसको पीस ऑफ माइंड मिल जाएगा, और जिसने ये ओवरकम कर लिया, जो इस सौरों से, ग्रीफ से ओवरकम कर गया, वो इंसान ब्लेस्ड हो जाएगा। अब यहाँ पे ये मैंने लाइंस बाहर से नहीं लिए, ये मैंने लाइंस पूरी की पूरी चैप्टर में से लिए, क्योंकि गौतम बुद्ध ने खुद जो लाइन बोली वही अगर हम आंसर में लिखे तो ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल होगा। पहला कि पूरा वर्ल्ड जो है वो डेथ और डिके से अफ्लिक्टेड है, अफेक्टेड है। डेथ और डिके होना ही होना है। Life of a mortal in the world is troubled. जितने भी लाइफ मॉर्टल्स यानी हम ट्रबल्ड है, सब में पेन्स है, सब में सफरिंग्स है। फिर आपको सेल्फिशनेस की बात आ सकती है कि किस कैसे कि, किसा गौतमी एक सेल्फिश लेडी थी। आपको ये आ सकता है उसने खुद को खुद ही के लिए बोला था कि मैं कितनी सेल्फिश हूँ। फॉर सीकिंग पीस, अगर आपको पीस चाहिए तो आपको लेमेंटेशन का, दुख मनाने का, शोक मनाने का एरो जो है, तीर जो है वो छोड़ना पड़ेगा। द मोमेंट आप उसको छोड़ देंगे तो आप तभी के तभी सौरो, ग्रीफ, पेन से रिलीव हो जाएंगे, फ्री हो जाएंगे और आपका पीस ऑफ माइंड आ जाएगा। नेक्स्ट है आपका प्रपोजल। देखिए प्रपोजल क्या है, तीन कैरेक्टर्स हैं, लोमो, चुबुकोव और उसकी बेटी नातल्या। लोमो जो है चुबुकोव की बेटी से, बेटी के लिए नातल्या का हाथ मांगने आता है। चुबुकोव बड़ा खुश होता है कि ये इंसान मेरी बेटी का हाथ मांगने है, अब मेरी बेटी की शादी हो जाएगी। लोमो जो 35 साल का एक आदमी है, पैल्पिटेशन जल्दी जल्दी उसका क्या होता है, सांस, दिल धड़कने लगता है, बहुत जल्दी अपसेट हो जाता है, नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता है। जब वो सोता है तो उसका नर्व प्रॉब्लम होता है, इसलिए वो पूरी पूरी रात सो नहीं पाता। उसी की भाषा में बोले जाए, मतलब जो उसने एक सॉलिलोक्वी बोला है उसके हिसाब से तो नातल्या एक एवरेज लुकिंग लड़की है, गुड हाउस कीपर है, पढ़ी लिखी है। तो क्या होता है जब वो, पर तीनों में एक कमी है, वो है क्वेरलसम नेचर, यानी हर बात पर झगड़ना। तो जब वो प्रपोजल के बारे में बता रहा था उससे पहले एक गलती उससे हो जाती है कि वो बोल देता है कि ऑक्सन मीडोज मेरे हैं।
While talking about this property Lomo somehow ये मेंशन करता है कि पहले जो है ऑक्सन मीडोज एक डिस्प्यूट प्रॉपर्टी थी, लेकिन अब वो उसकी हैं। नातलिया बोलती है नहीं, ऑक्सन मीडोज मेरे हैं। दोनों एक हीटेड आर्ग्यूमेंट में, गरम गरम आर्ग्यूमेंट में, हीटेड आर्ग्यूमेंट, बहुत हीटेड मीन्स बहुत रेज, बहुत गुस्सा उसके अंदर, आर्ग्यूमेंट में आ जाते हैं। अब चुबुकॉफ अनइंटेंशनली, ये पूरी आर्ग्यूमेंट यहाँ पे लिखी नहीं है, लेकिन उसमें उसके ग्रैंड पेरेंट्स, उसकी आंट, उसकी फैमिली, उसके फैमिली, यानी धीरे धीरे एक टॉपिक सिर्फ इस बात से उठ के कि मेरा है मेरा है, से घर, स्लैंग्स, बैड वर्ड्स, इन सब पे चले जाते हैं और फाइनली वो लोमो को धक्के मार के वहाँ से निकाल देते हैं। बात करते करते चुबुकॉफ गुस्से में ही बोल देता है कि आया बड़ा तुम्हें प्रपोज करने वाला। और जैसे ही वो सुन लेती है ये बात, नातल्या हो जाती है सरप्राइज। और अब वो इसी बात पे रिग्रेट करने लगती है कि ओ शिट, वो मुझे प्रपोज करने आया था और मैंने ही उसे घर से बाहर निकाल दिया। एक फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में वो अपने आप को बदल देती है और अपने फादर को ब्लेम करती है कि आपकी वजह से हुआ, आप उसे वापस लाइए। अब वो प्रॉपर्टी क्या सही है क्या गलत है, किस बात पे लड़ रही थी, सब भूल जाती है। एक ही चीज़ बोलती है बस कि मुझे जैसे तैसे लोमो चाहिए। और इसके लिए उसके फादर ने बोला भी है वो एक लव सिक कैट है। जब लोमो वापस आता है, बात होती, चाहती तो वो यही है कि प्रपोजल की बात हो, लेकिन प्रपोजल की बात करने से पहले इधर उधर की बातें करते करते एक और आर्ग्यूमेंट उनके बीच में हो जाती है, वो होती है डॉग के पीछे। सिर्फ इतनी सी बात के लिए कि किसका डॉग बेटर है किसका गंदा है। हर एक, हर कोई हाइपर हो जाता है और लोमो तो चीखने चिल्लाने लग जाता है, जिसी की वजह से इसको एक ह्यूमरस प्ले बोला जाता है, हंसी वाला प्ले बोला जाता है। वो बोलता है मेरा दिल फटने वाला है, मेरा पैर सो गया है, मैं मर रहा हूँ। And it is when when Lomo moves a little bit, वो इतना पैल्पिटेशन से इतना ज़्यादा पैनिक अटैक होता है उसको कि वो गिर जाता है, बेहोश हो जाता है। और जब लोमो थोड़ा सा ही उठता है, मतलब थोड़ा सा ही हिलता है, इतने में चुबुकॉफ उसे पानी पिलाता है और फोर्सफुली उसको बोलता है कि नातलिया से शादी करो, नातलिया भी एग्री है, तुम भी एग्री है, मैं तुम दोनों को ब्लेस करता हूँ, चलो किस करो और शादी कर लो। क्यों बोलता है वो ऐसा? क्योंकि उसको पता है कि उसका बच्चे कैसे हैं, उसको पता है कि उसकी डॉटर कैसी है, उसको अपनी डॉटर he wanted to get rid of his daughter, अपनी डॉटर की जैसे तैसे शादी कर देना चाहता था वो। और वो एक अच्छा प्रपोजल था, एक अच्छी डील थी। लोमो जो है अभी भी आधा अधूरा सा ही कॉन्शियस होता है, लेकिन फिर भी वो एक्सेप्ट कर लेता है और वो नातलिया के हैंड को किस करता है और शादी हो जाती है। अब नातलिया किडिश है, बच्ची जैसी है, बच्ची जैसे मतलब बिहेवियर बच्चे जैसा है और क्वेरलसम है। शादी करने के बाद बेसिकली ये शादी करने के बाद तभी भी वो एक वो बात को अग्री नहीं करती है कि मेरा डॉग बेटर है कि तुम्हारा डॉग बेटर है। तो इमीडिएटली न्यूली मैरिड कपल फिर से लड़ने लग जाता है। अब यहाँ पे आपका क्या आएगा? सबसे पहले आपको आ सकता है कि ये लिखा कैसे गया। एक तो ये फार्सिकल प्ले है, फार्सिकल प्ले हंसी मजाक वाला प्ले है, एग्जैजरेशन बहुत है इसमें। एग्जैजरेशन मतलब बात करते करते इंसान बोलता है मेरा दिल फट जाएगा, मैं गिरने वाला हूँ, मुझे ये हो रहा है, मुझे वो हो रहा है। नातलिया ओवर रिएक्ट करती है, जैसे ही पता चलता है प्रपोजल हो गया, पैनिक करती है, इधर उधर इधर उधर, मुझे चाहिए ही चाहिए। ह्यूमर इसीलिए है क्योंकि एग्जैजरेशन किया गया, बहुत नॉर्मल सी बात को भी बड़ा चढ़ा के दिखाया गया ताकि इंसान हंसे। फिर इससे एक मॉरल निकलता है क्योंकि वो दोनों की लड़ाई वाली नेचर की वजह से ही पूरा प्ले चल रहा है। तो एक ये निकलता है कि फॉरगिव और फॉरगेट दो चीज़ें इंसान में होनी चाहिए और उसकी वजह से उसका कॉर्डियल रिलेशनशिप हमेशा मेंटेन रहेगा, यानी भूल जाना चाहिए और माफ़ कर देना चाहिए। फिर आपके कैरेक्टर्स के नेचर के ऊपर क्या आ सकता है कि दोनों के दोनों क्वेरल्स, तीनों के तीनों क्वेरल्स हैं और अब्यूजिव नेचर के हैं। ये जब फॉरगिव फॉरगेट या क्वेरलसम के लिए कुछ आएगा तो आप ये लाइन से अपना स्टार्ट कर सकते हैं कि लाइफ का पाथ स्मूथ हो जाता है। अब कैसे हो जाता है स्मूथ? आप ही के एक्शंस के वर्च्यूज और एटीट्यूड्स और बिहेवियर से। आपका बिहेवियर और एटीट्यूड अगर अच्छा है तो आपकी लाइफ स्मूथ हो जाती है। फिर आप ये भी लिख सकते हैं कि अगर आप एंगर और बिटरनेस को लेट गो कर दें, जाने दें, तो आपकी ज़िंदगी में वंडर्स हो सकते हैं, चमत्कार हो सकते हैं। ये लाइन आप यूज़ कर सकते हैं कि एंगर हर चीज़ स्पॉइल कर देता है क्योंकि एंगर एक पॉइजन के जैसा है। कोई भी इंसान दुनिया में, कोई भी इंसान मार्श ऑफ एंगर यानी एंगर और सैड फीलिंग्स के दलदल में लेटा रहना नहीं चाहता, फंसा रहना नहीं चाहता। ये लाइन आप यूज़ कर सकते हैं। पर ये anger, let go anger, life is smoothen by the virtues, ये तभी आएगा जब क्वेश्चन किस पे हो आपके, क्वेश्चन सिर्फ क्वेरलसम नेचर के ऊपर हो। फिर एक इस सब क्वेरलसम नेचर को हटा दिया जाए तो एक पूरा ही ऑपोजिट टॉपिक है, एक है पूरा पूरा सोसाइटी पे, जो है वेल्दी सोसाइटी। इतना लड़के झड़क के भी डील क्यों नहीं टूटने दे रहे हैं? क्योंकि वो मैरिज में इतना इंटरेस्टेड नहीं है, क्योंकि अगर इमोशनल फीलिंग होती तो इतना बात ही ना होती। क्योंकि मैरिज वेल्दी फैमिलीज में एक डील, एक प्रपोजल की तरह लिया जाता है। वहाँ पे आपके नॉट्स जो हैं वो इसलिए टाई किए जाते हैं ताकि आपकी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी हो जाए, इकोनॉमिकल ग्रोथ हो जाए, फाइनेंशियल स्टेटस अच्छा हो जाए। तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है। This was all about the chapters जो आपके CBSE के एग्ज़ाम में आ रहे हैं।
आपको इसकी इंडिविजुअल वीडियोस भी मिली हुई हैं। एक आधा चैप्टर के इंडिविजुअल वीडियोस नहीं मिली है जो मैंने आज इसके अंदर कवर कर लिया है। जो स्पेसिफिक चैप्टर आपको नहीं आता है वो चैप्टर को आप दोबारा देख लीजिए और एक क्विक रिवीजन कर लीजिए इस चीज़ का कि आपको ये सब चीज़ें आती हैं कि नहीं आती हैं। जहां आपके पॉइंट्स टू लर्न करके हर चैप्टर के लिए लिखे हुए हैं, अगर आपको उसको कोई लाइन सूटेबल लगती है कि ये लाइन मैं याद करके एग्जैक्टली अपने आंसर में प्रेजेंट कर सकती हूँ या कर सकता हूँ, तो आप वो लाइन एज इट इज़ याद कर लीजिए, क्योंकि थीम के ऊपर ही मैंने लाइन लिखी है तो वो उस थीम पे एप्लीकेबल होगा। आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसको जितना हो सकते शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Till then take care.